तो ये हमारी periodic table है, ये आपको कहां तक याद होनी चाहिए? मिनिमम 36 तक याद होनी चाहिए है। क्रिप्टन तक आपको पूरी की पूरी periodic table याद होनी चाहिए है, तो आपको 36 तक याद होनी चाहिए। अब इसके अलावा दो चीजें, अब हम एक्चुअल में फटाफट वाला एपिक वाला चीजें लिखेंगे। पहली तो कि I love chemistry. अगर आप केमिस्ट्री से प्यार नहीं करते, इसको अच्छी नजरों से नहीं देखोगे, तो ये भी आपको पलट के प्यार नहीं करेगी। तो सबसे पहले तो लिखना है I love chemistry. कुछ बच्चे ऐसे होते हैं 54 तक याद करने बैठ जाते हैं, यार इसके ऊपर के आपको 36 के ऊपर के पीरियोडिक नंबर जनरली दिए जाते हैं, ठीक है। तो भाई हम आज शुरुआत करेंगे अपनी I love chemistry से। केमिस्ट्री को आप जितना प्यार दोगे, केमिस्ट्री आपको उतना ही प्यार देगी। तो सबसे पहले I love chemistry से शुरुआत करते हैं, ठीक है। बिना प्यार करे तो कुछ भी नहीं होता, ठीक है, क्लियर। अब आगे चले, दूसरी चीज एस डी वाई टेक्निक को हम याद कर लेंगे, पीरियोडिक और p block. आज हम कौन कौन से चैप्टर करने वाले हैं? Periodic table फटाफट से रिवाइज, और उससे भी ज्यादा फटाफट से हम रिवाइज करने वाले हैं p block, ठीक है। तो एस डी वाई हो गया, I love chemistry हो गया। समझो, देखो, याद करो। क्या बोल रहा हूं मैं? समझो और देखो और याद करो। पहले समझेंगे, फिर बहुत दफा देखेंगे, निहारेंगे, तनिक निहारिए बोलते हैं ना, और फिर याद करेंगे, ठीक है। चलो, तो यार periodic table का डेवलपमेंट कैसे हुआ? बहुत सारे लोगों ने अपनी जिंदगी भर की कमाई, जिंदगी भर की अपनी इंटेलेक्ट और पूरी जिंदगी लगा दी इसको डेवलप करने में। लेवोइजियर ने बोला मेटल नॉन मेटल में बांट लो, हमने रिजेक्ट कर दिया, यार इसके अलावा भी बहुत कुछ होता है, इससे हमको कुछ समझ में नहीं आ रहा। डॉबरेनेर ने बोला, इन्होंने तो कुछ अलग ही बोला कि यार तीन एलिमेंट होते हैं, एक दो तीन, बीच वाले का एटॉमिक वेट, पहले और तीसरे का एवरेज होता है। कुछ भी चल रहा है भाई, कुछ भी बकवास कर रहे हैं, इनका भी हमने कर दिया। न्यूलैंड ने अच्छी बात बोली, वो बड़े म्यूजिशियन टाइप के आदमी थे, सारे गामा पादा नी सा, सारे गामा पादा नी सा, सारे गामा। उन्होंने बोला देखो जैसे सा रे गा मा पा दा नी और दोबारा से सा आ जाता है, वैसे ही इन्होंने बोला, पेन का कलर चेंज करके बताऊंगा क्या बोला। इन्होंने बोला कि यार आप क्या करो कि सात एलिमेंट्स के बाद आठवां एलिमेंट जो होगा, आठवां एलिमेंट जो होगा तो फर्स्ट और एट्थ एलिमेंट की प्रॉपर्टी सिमिलर होंगी। इन्होंने ऐसा ऑब्जर्वेशन किया अपनी लैब में, इन्होंने बड़ा तगड़ा ऑब्जर्वेशन किया कि यार सातवें एलिमेंट के बाद, सातवें एलिमेंट के बाद आठवां जो एलिमेंट है उसकी प्रॉपर्टी फर्स्ट के सिमिलर होगी। जैसे इनका कैसे हुआ, लिथियम के बाद सोडियम आया, इनका काम हो गया, फिर पोटेशियम आया, इनका काम हो गया। तो न्यूलैंड की जो periodic table थी वो एलिमेंट 20 तक बहुत अच्छे से काम कर गई।
एलिमेंट 20 मतलब z is equal to 20 तक अच्छे तक काम कर गई, क्योंकि उसमें सच में ऐसा होता है। फर्स्ट के बाद जो आठवां आता है उसकी प्रॉपर्टी फर्स्ट से एकदम मिलती जुलती है। लोथर मायर ने तो कर्व बना दिया पूरा एक्सपेरिमेंटल। मेन जो काम किया वो दिमित्री इवानोविच मेंडलीव ने किया। किसने किया? जो मेन काम Periodic Table में हमको समझाने का काम किया कि यार एक्चुअली में एलिमेंट्स की प्रॉपर्टीज एक जैसी क्यों आती है, साइंटिफिक लॉजिकल एक्सप्लेनेशन दिया, वो मेंडलीव ने दिया। इन्होंने हमको हमारी लाइफ की और किसी भी ह्यूमन बीइंग की लाइफ की सबसे इंपॉर्टेंट वाली टेबल दी, विच इज periodic table. इन्होंने हमको Periodic Table दी यार, ठीक है। मेंडलीव ने क्या बोला कि भैया जो भी हमारी कैरेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टीज आ रही है, यार चल क्या रहा था, चल ये रहा था कि लोग बड़े कंफ्यूज थे कि यार ये lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium, इनकी प्रॉपर्टीज एक जैसी क्यों है, ऑक्सीजन, सल्फर, इनकी प्रॉपर्टीज एक जैसी क्यों है, फ्लोरीन, क्लोरीन, इनकी प्रॉपर्टीज एक जैसी क्यों है, नाइट्रोजन, फास्फोरस, इनकी प्रॉपर्टीज एक जैसी क्यों है, किसी को समझ में ही नहीं आ रहा था। तो मेंडलीव ने बोला कि भैया एटॉमिक वेट के उनको अकॉर्डिंग जमाओ, और इन्होंने न्यूलैंड से आइडिया ले लिया। इन्होंने न्यूलैंड से आइडिया लिया कि यार रिपीटेशन होगा, और रिपीटेशन करके इन्होंने एक टेबल बना दी। उस टाइम पे मेंडलीव के टाइम पे Periodic Table में नोबल गैसेस हमको नहीं पता थी यार, नोबल गैसेस क्योंकि बिल्कुल रिएक्टिव ही नहीं होती तो हम उनको डिटेक्ट नहीं कर पाए थे, ठीक है। तो इन्होंने क्या बोला, भैया एक पीरियड होता है, एक ग्रुप होता है। तो जो मेंडलीव ने बोला था एग्जैक्टली वो टर्मिनोलॉजी हमने यहां पे उठा ली। मेंडलीव ने जो हमको टर्मिनोलॉजी दी थी, हमने वो टर्मिनोलॉजी क्या कर ली, हमने वो टर्मिनोलॉजी उठा ली, ठीक है, क्लियर। जो लेफ्ट टू राइट मूव करते हैं, जो रोज हैं उनको हम बोलते हैं पीरियड, और जो टॉप टू बॉटम कॉलम आते हैं उनको हम बोलते हैं ग्रुप, ठीक है। ये ट्रांजिशन मेटल ग्रुप है, इन्होंने अपनी पूरी टेबल को 8 पार्ट्स में बांट दिया, 1 टू 7 नॉर्मल मेटल्स है और 8th ग्रुप वाला ट्रांजिशन मेटल है। इनकी जो Periodic Table की सबसे खास बात थी वो है ये, आप यहां पे देख रहे हो एम्प्टी स्पेसेस। अब मेंडलीव इतने जीनियस थे, इससे क्वेश्चन आता है, अच्छा बाकायदा इससे क्वेश्चन आता है कि which of the following elements is the element in which Mendeleev left an empty space and predicted that this atom will be discovered. तो इससे क्वेश्चन आता है और आंसर उसका आता है गैलियम। मेंडलीव ने कुछ कुछ तो डेंसिटी को लेकर कमेंट किया था कि गैलियम की डेंसिटी होगी एक्स। गैलियम के जो डिस्कवरर थे, गैलियम के जो पापा थे जिसने गैलियम को डिस्कवर किया था, उन्होंने नाप के बोला डेंसिटी वाई होगी। सही कौन निकला, चलो गेस करते हैं। गैलियम जिस जो मेंडलीव जिसके बारे में जानते नहीं थे, जिसको मेंडलीव ने कभी अपने हाथ में नहीं लिया, उन्होंने बोला भैया डेंसिटी एक्स होगी, एल्यूमिनियम और इन सबकी डेंसिटी को कंपेयर करते हुए केमिस्ट्री की पीरियोडिक प्रॉपर्टी में उनको इतनी पावर थी, उन्होंने बोला कि एक्स होगी। जिसको गैलियम ने डिस्कवर किया, गैलियम के पापा, उन्होंने बोला वाई होगी। निकली क्या? अच्छा इन्होंने तो डिस्कवर किया था ना, इनके तो हाथ में गैलियम पड़ा हुआ था, इन्होंने बोला कि यार डेंसिटी होगी वाई, पर एक्चुअली में डेंसिटी निकली एक्स। इनकी इतनी इज्जत बढ़ गई, इनका इतना रुतबा बढ़ गया। पर इनकी टेबल में प्रॉब्लम भी थी। इन्होंने बोला इंक्रीजिंग एटॉमिक वेट में जमाना है, जैसे ये 1.01, फिर 6.94, फिर 9.01, 10.8, सब कुछ सही चल रहा था। पर फिर कोबाल्ट और निकल को आपने इंक्रीजिंग वेट में क्यों नहीं जमाया? कोबाल्ट को और निकल को आपने इंक्रीजिंग वेट में क्यों नहीं जमाया? सबने पूछा। मेंडलीव ने बोला यार मैं नहीं कर सकता ये काम, कोबाल्ट और रोडियम की प्रॉपर्टी सिमिलर होती है, एफई और आरयू की प्रॉपर्टी सिमिलर होती है, निकल और पैलेडियम की प्रॉपर्टी सिमिलर होती है, तो मैं ये काम नहीं कर सकता, सॉरी। तो ये इसीलिए हमको मेंडलीव के रास्ते छोड़ के मोजले के रास्ते जाना पड़ा। मेंडलीव की periodic table का बेसिस क्या था? Atomic weight. ये मेंडलीव, ये भी क्वेश्चन आता है, what was the basis of Mendeleev's periodic table? तो ये था एटॉमिक वेट। क्या था ये? ये था एटॉमिक वेट। अब प्रॉब्लम आ गई, ये वाली प्रॉब्लम आई ना कि यार कोबाल्ट का मास ज्यादा है, निकल का मास कम है, तो आपने कोबाल्ट को पहले क्यों रख रखा है, आप निकल को पहले रखो। सबने मेंडलीव से बोला, मेंडलीव ने बोला यार मेरे पास इसका कोई एक्सप्लेनेशन नहीं है, मैं तुमको नहीं बता सकता कि ऐसा क्यों हुआ। तो मोजले ने एक डिस्कवरी करी कि यार जो प्रॉपर्टीज होती है किसी भी एलिमेंट की, वो उसके एटॉमिक नंबर की कैरेक्टरिस्टिक होती है। किसकी कैरेक्टरिस्टिक होती है? एटॉमिक नंबर की कैरेक्टरिस्टिक होती है। तो मोजले ने बोला कि यार सब कुछ एटॉमिक नंबर पे डिपेंड करता है, तो उन्होंने एटॉमिक वेट की जगह एटॉमिक नंबर के हिसाब से अपनी periodic table को जड़ा, जमा दिया। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है, अब ध्यान देना शुरू कर देना, यहां से क्वेश्चन आता है। भाई क्या होता है, बहुत सारे एलिमेंट्स ऐसे थे जो नए डिस्कवर हो रहे थे पर उनका नाम कोई नहीं रख पा रहा था, क्योंकि पुराने एलिमेंट्स तो जो थे periodic table बनने से पहले उनका तो नाम था, वही नेम हमने कैरी फॉरवर्ड कर लिए, पर अब जो नए एलिमेंट्स डिस्कवर हो रहे हैं उनका हम क्या नाम रखें। तो ये डिसाइड हुआ कि जीरो को नील बोलेंगे, वन को उन बोलेंगे, टू को बाय बोलेंगे, थ्री को ट्राई बोलेंगे, so on and so forth. तो जैसे मान लो आपके पास 101 नाम का एलिमेंट है, तो सबसे पहले इस वन के करस्पॉन्डिंग उन लिख दिया, फिर इस जीरो के करस्पॉन्डिंग नील लिख दिया, फिर इस वन के करस्पॉन्डिंग उन लिख दिया, और नाम पड़ गया इसका अन नील अन, और एंड में एक इयम जोड़ दिया। सो अन नील अन इयम, अनिलम इयम अनिलम। इसको आप ऐसे याद रख सकते हो स्टेबल को, ऊल जलूल नाम है इसके बड़े, अनिलम अनिल अन इयम, बड़ा अजीब सा गंदा सा इसका नाम है, ठीक है। तो उन्होंने बोला कि यार आ, आप इसका ऐसे नामकरण कर सकते हो, 102 हो जाएगा अन, फिर जीरो के लिए नील, टू के लिए बाय, फिर इयम, 103 अन नील ट्राई इयम। अच्छा अब ये बाय में भी आई आता है और इयम में भी आई आता है, तो आप एक सिंगल आई रखोगे तो ये हो जाएगा अनिल बाय इयम, ठीक है। डबल आई मत करना, स्पेलिंग गलत हो जावेगी। क्लियर है?
आगे चले भाई, अब हम आ जाते हैं ब्लॉक्स पे, ठीक है, हम आ जाते हैं अब ब्लॉक्स पे हम आ जाते हैं। तो चलो एस ब्लॉक का कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है, N S one two two, जो लास्ट इलेक्ट्रॉन है वो एस ऑर्बिटल में जाएगा, एस सबशेल में जाएगा और वो दो इलेक्ट्रॉन रख सकता है, बहुत सिंपल है। जैसे अपना, अ, सोडियम हो गया, ठीक है, one S two, two S two, two P six, three S one, तो ये अपना सोडियम हो गया, तो ये एस ब्लॉक का एलिमेंट हो गया। p block में लास्ट जो इलेक्ट्रॉन होता है वो एनथ शेल के पी ऑर्बिटल में एंटर होता है, तो N P one P, N P one two six. D block में क्या होता है, एन माइनस वन में एंटर होता है, जैसे क्रोमियम है, क्रोमियम में इसलिए बता रहा हूं एक्सेप्शनल कॉन्फ़िगरेशन होता है, वही डेंजर वाला साइन अपने दिमाग में रख लेना, आंसर क्रोमियम से ही आता है कि भाई one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, फिर फोर एस टू होता है क्या? फोर एस टू नहीं होता सर, क्यों? क्योंकि एक्सेप्शन होता है सर। तो फोर में क्या होता है, फोर एस में वन होता है और थ्री डी फाइव। तो ये क्रोमियम का है, ये आपको याद होना चाहिए। लर्न लर्न लर्न, क्रोमियम का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आपको याद करना है, ठीक है। तो ये डी का हो गया। सिमिलरली एफ का होता है, एफ में जो लास्ट इलेक्ट्रॉन होता है वो N minus two F orbital में जाता है। एफ का जो जनरल कॉन्फ़िगरेशन है उसमें जो लास्ट इलेक्ट्रॉन एंटर करता है वो किसमें एंटर करता है, N minus two F orbitals में एंटर करता है। Number of elements in a period, इनको क्या बोला जाता है, जादुई नंबर्स। इनको क्या बोला जाता है, मैजिक नंबर्स बोला जाता है। इनको क्या बोला जाता है भैया, इनको मैजिक नंबर्स बोला जाता है। जादुई नंबर है ये, इससे आप सब कुछ पता लगा सकते हो। कैसे पता लगा सकते हो, देखो पहले पीरियड में दो एलिमेंट है, तो वन टू, तीसरा इसके नीचे आएगा, उसकी प्रॉपर्टी एकदम इसके जैसी होगी। फिर फोर फाइव सिक्स सेवन एट, वो टू के नीचे आएगा, उसकी प्रॉपर्टी इसके जैसी होगी। तो इस तरह से हम पता लगा सकते हैं कौन से एलिमेंट की प्रॉपर्टी किसके जैसी होगी, ठीक है। सारी चीजें समझने की है ही नहीं, इसमें से क्वेश्चन नहीं बनते। अब यहां से क्वेश्चन बनने शुरू होंगे, अब इसको हम समझ समझ के चलेंगे। देखो ये मेरा एक लिथियम का एटम है, ये मेरा किसका एटम है, ये मेरा एक लिथियम का एटम है। ये मेरा किसका एटम है, लिथियम का एटम है। पूरा फोकस अपना इस इलेक्ट्रॉन पे रखना। मैं ये पता लगाना चाहता हूं कि इस इलेक्ट्रॉन पे नेट फोर्स कितना है। जब तक मेरे को पता ही नहीं चलेगा इस इलेक्ट्रॉन में नेट फोर्स कितना है, मैं ये कैसे पता लगाऊंगा कि मेरे को इस इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए कितनी एनर्जी देनी पड़ेगी, या ये मेरा इलेक्ट्रॉन इस न्यूक्लियस से कितना दूर है। तो ना मैं आयनाइजेशन की बात कर सकता हूं, ना मैं एटॉमिक रेडियस की बात कर सकता हूं, और ना अगर मैं एक इलेक्ट्रॉन लेके आता हूं तो उस पर कितनी एनर्जी निकलेगी वो बात कर सकता हूं। तो सबसे पहले हमको इस पे फोर्स लगाना है कि भैया कितना निकलेगा। बहुत सिंपल है, बच्चे चिलो के बोल देते हैं सर देखो, मैं बोलता हूं क्या सर तीन प्रोटॉन्स है, मैं बोलूंगा बिल्कुल हाँ सर, तीन प्रोटॉन्स का तीन का अट्रैक्शन लगेगा, मैं बोलूंगा अरे नहीं नालायको, क्यों? क्योंकि सिर्फ अट्रैक्शन का फोर्स नहीं है, किसका और फोर्स है यहां पे, ध्यान से देखो, इस पे अट्रैक्शन का फोर्स तो है न्यूक्लियस का, पर ये जो दो महानुभाव बैठे हैं, ये जो दो महानुभाव बैठे हैं, ये इसको बोलेंगे जा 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 इलेक्ट्रॉन जा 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 इलेक्ट्रॉन जा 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 जा। तो ये इसको दूर भगाएंगे तो दो फोर्स हो गए, अट्रैक्शन का फोर्स और रिपल्शन का फोर्स, ठीक है। तो होता क्या है कि जो हमको Z is equal to three लग रहा था कि तीन का अट्रैक्शन फोर्स लगेगा, वो थोड़ा सा कम हो जाता है। और वो हमको कितना कम हो जाता है, स्लेटर ने दिया था, उसने बोला कि यार जो इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज है, आपको समझना है यहां पे एक्चुअल Z नहीं लग रहा, कुछ और लग रहा है जो Z से कम है, तो जो इफेक्टिवली चार्ज लग रहा है, यार एक बात हुई, वो मैं आपको इसे समझाता हूं। आप सौ रुपए लेके निकले, मेले में गए, ठीक है, अब लग गई एंट्री फीस चालीस रुपए की। इफेक्टिवली आपके पास मेले में खर्च करने के लिए कितने रुपए हैं? आप लेके तो सौ गए थे, पर खर्च कितने कर सकते हो? सिर्फ साठ। तो आपका सिग्मा कितना हो गया? चालीस। तो वैसे तो कहने को प्लस थ्री का चार्ज है, पर इस इलेक्ट्रॉन के रिपल्शन से, अंदर वाले जो दो इलेक्ट्रॉन है इनके रिपल्शन पे इस पे चार्ज कम हो गया है। और कितनी मात्रा से कम हुआ है? एंट्री फीस कितनी है? सिग्मा की। तो इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज कितने का हो गया है? Z माइनस सिग्मा का इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज हो गया है। क्लियर? तो यार Z effective is equal to Z minus sigma. अब इस सिग्मा को कैलकुलेट करने के लिए, इस सिग्मा को कैलकुलेट करने के लिए स्लेटर ने कुछ रूल्स दिए, जिनको हम बोलते हैं स्लेटर के रूल्स, स्लेटर्स रूल। रूल्स मतलब बहुत सारे रूल दिए कि यार आप कौन से उस पे अपने कैलकुलेट करना चाहते हो, कौन से इलेक्ट्रॉन पे आप कैलकुलेट करना चाहते हो कि भैया कितना सिग्मा लग रहा है, ताकि भी तो हम जेड इफेक्टिव निकाल पाएंगे। इफेक्टिव पॉजिटिव चार्ज जो किसी भी इलेक्ट्रॉन पर लग रहा है, तो उसके उन्होंने रूल्स दिए। उन्होंने क्या बोला कि यार आप पहले तो कॉन्फ़िगरेशन को इस तरह से लिखो। यहां पे जो हमने कैलकुलेशन लिखी है, यहां पे जो हमने कॉन्फ़िगरेशन लिखी है वो आउबाउ के अकॉर्डिंग लिखी है। किसके अकॉर्डिंग लिखी है? नहीं, यहां पे भी हमने, मैंने एक्चुअली चेंज कर दी भाई। जो हम जनरली कैलकुलेशन लिखते हैं वो हम आउबाउ के अकॉर्डिंग लिखते हैं। आउबाउ के अकॉर्डिंग जब हम लिखते हैं तो थ्री डी टेन कहां आता है? बाद में आता है। फोर एस टू पहले आता है, थ्री डी टेन बाद में आता है। पर स्लेटर ने बोला आपको ऐसा नहीं करना, तो आपको करना कैसा है? आपको एकदम लाइन से चालू करना है। वन एस को एक डब्बे में डालो, फिर शेल चेंज हुई, टू एस टू पी एक डब्बे में, थ्री एस थ्री पी एक डब्बे में, थ्री डी अलग डब्बे में आएगा, फोर एस फोर पी एक डब्बे में, फोर डी अलग डब्बे में। तो जो डी और एफ होते हैं वो अलग अलग डब्बे में आते हैं। फोर डी और फोर एफ भी अलग अलग डब्बे में आए। एस और पी तो एक डब्बे में आएगा, और इसके अलावा फोर एस फोर पी मतलब एस और पी एक डब्बे में, डी अलग डब्बे में और एफ अलग डब्बे में, और हमको इस तरह से जमाना है। जैसे फॉर एग्जांपल मान लो मेरे को ये पी में जो इलेक्ट्रॉन है, एक इलेक्ट्रॉन जो है उस पे शील्डिंग मेरे को कैलकुलेट करनी है, ठीक है। तो इन्होंने क्या बोला कि यार अगर आपके पास एस और पी इलेक्ट्रॉन्स है, कोई भी ग्रुप हो, ठीक है, जैसे इसके बाद मान लो मेरा फाइव में कोई हो, कुछ हो, मान लो मेरा फाइव एस में कोई से इलेक्ट्रॉन एक पड़ा हो, मैं उसको इग्नोर कर दूंगा। तो जो राइट में है मैं उसको नहीं देखता, जो इसमें है या इससे पहले है मैं सिर्फ उसको देखता हूं। तो ये हो गया पहला रूल। जो भी राइट में है सब निग्लेक्ट हो जाएगा, जो इस डब्बे के जिस पे कैलकुलेट करना है उसके जो राइट में है उसको क्या करना है, लात मार के बाहर। इतनी ऊंची टांग तो मेरे से उठेगी नहीं, टाइकोंडो की बहुत टाइम हो गया है, ठीक है। जितने भी इलेक्ट्रॉन्स मेरे एनएसएनपी ग्रुप में है, तो मेरे को फोर पी के इलेक्ट्रॉन पे करना है, तो n is equal to four हो गया। तो एनएस में कितने इलेक्ट्रॉन है, दो, एनपी में कितने इलेक्ट्रॉन है, जिस पे कैलकुलेट करना है उसको हटा के, यार वो इलेक्ट्रॉन खुद खुद पे रिपल्शन थोड़ी ना लगाएगा यार, कैसी बातें करते हो। कुछ बच्चे मेरे से सवाल पूछते हैं कि सर, मैंने बोला क्या सर, जब आप इसमें कैलकुलेशन करोगे तो आप जो 0.35 से मल्टीप्लाई करोगे तो आप ऐसे क्यों करते हो 3 इंटू जीरो पॉइंट थ्री फाइव, आप 4 इंटू जीरो पॉइंट थ्री फाइव क्यों नहीं करते? सर ये पॉइंट थ्री फाइव क्या है? स्लेटर ने बोला कि ये जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं एनएस और एनपी में, वो 0.35 से 0.35 से रिपल्शन मारते हैं, तो उनके सिग्मा में कंट्रीब्यूशन एक इलेक्ट्रॉन का 0.35 होगा। पर ये याद रखना कि ये गलत है, ये गलत है, ये गलत है, क्योंकि यार खुद इलेक्ट्रॉन खुद पर रिपल्शन नहीं मारेगा, तो एक से माइनस करके फिर चलना है। तो यार जो एनएस और एनपी के इलेक्ट्रॉन है वो किससे करते हैं, 0.35 से। पर अगर मैं ये हीलियम के लिए करूंगा तो वन एस टू, एक ही इलेक्ट्रॉन है जो इसको रिपल्शन मारेगा, तो मैं क्या करूंगा टू माइनस जीरो पॉइंट थ्री, तब मैं 0.35 नहीं करूंगा। तो हीलियम के लिए जो जेड इफेक्टिव होता है, हीलियम का जो जेड इफेक्टिव होता है वो किसके बराबर होता है, 1.7 के। हीलियम का जो जेड इफेक्टिव है वो 1.7 के बराबर होता है। आप इसको याद ही कर लो, रूल वूल याद करने की जरूरत नहीं होगी, ठीक है। आगे चले, चलो। All electrons in the n minus one shell shield to an extent of 0.85। मैं इस पे निकाल रहा था रिपल्शन, सिग्मा इस पे निकाल रहा था, तो n minus one shell कौन सा हो गया, थ्री डी के 10, थ्री पी के 6 और थ्री एस के 2। तो पहले मेरे एनएस ने तो मारा था 0.35 से, अब n minus one shell कितने से मारेगी, कितने इलेक्ट्रॉन हो गए, 10 और 6 16 और 2 18, तो 18 इंटू जीरो पॉइंट एट फाइव। फिर उसने बोला कि n minus two या उससे कम, तो यार n मेरा 4 है, तो मेरा n minus two कितना हो जाएगा, 2 के बराबर। तो ये जितने भी इलेक्ट्रॉन्स हैं ये सब किससे शील्डिंग करेंगे, पूरे के पूरे 1 से, मतलब ये तो पूरा का पूरा चार्ज ही रोक लेंगे। तो 6 और 2 और 2 10, तो 10 इंटू एक, इनको सम कर लेना आप, जितना भी आ रहा है उसको टोटल कितने इलेक्ट्रॉन्स है, 2 और 2 4 और 10 14 और 6 20, बाईस, अट्ठाईस, तीस और बत्तीस, उसको बत्तीस में से माइनस कर देना। तो बत्तीस माइनस ये quantity is equal to Z effective हो जाएगा इस वाले एटम के लिए। इज इक्वल टू क्या हो जाएगा? जेड इफेक्टिव हो जाएगा इस वाले एटम के लिए। सिमिलरली डी और एफ के भी रूल्स होते हैं। कोई भी इलेक्ट्रॉन, जैसे अब मान लो मैं इस पे कैलकुलेट कर रहा हूं, मैं थ्री डी सिक्स वाले पे कैलकुलेट कर रहा हूं, तो राइट वाले को तो मैं भगा दूंगा, फोर एस को तो मैं अकाउंट में लूंगा ही नहीं। फिर क्या करूंगा मैं, जो एनडी और एनएफ ग्रुप के होते हैं, मतलब थ्री डी के जो बच्चे पांच हैं उनको पॉइंट थ्री फाइव से मल्टीप्लाई कर दो। किससे मल्टीप्लाई कर दो? पॉइंट थ्री फाइव से मल्टीप्लाई कर दो। और इसके इधर वाले जितने भी हैं वो सारे के सारे वन से शील्डिंग करेंगे। किससे शील्डिंग करेंगे? वो सारे के सारे वन से शील्डिंग करेंगे। तो ये जितने भी इलेक्ट्रॉन्स थे, ये अट्ठारह इलेक्ट्रॉन्स जो है, इसको आप एटीन इंटू वन कर दो। और टोटल जितने भी इलेक्ट्रॉन्स हैं, दो और छह, आठ और अट्ठारह, छब्बीस, छब्बीस में से इसको आप माइनस कर दो तो ये जेड इफेक्टिव आ जाएगा आयरन के लिए, जेड इफेक्टिव फॉर आयरन। तो ये जेड इफेक्टिव निकालने का तरीका होता है, ठीक है। तो यार जैसे जैसे हम लेफ्ट टू राइट जाते हैं, अब बहुत ध्यान से सुनना, अब ट्रेंड्स आ गए हैं, अब ट्रिक आ गई है, ठीक है। लेफ्ट टू राइट जब हम जाते हैं तो क्या होता है, लेफ्ट टू राइट जाने पर जेड इफेक्टिव बढ़ता है, बढ़ना भी चाहिए था, ये नॉन मेटल्स होते जाते हैं, जेड बढ़ता जा रहा है, शील्डिंग तो पॉइंट थ्री फाइव से बढ़ रही है, तो जेड इफेक्टिव बढ़ता जाएगा। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, सारे ट्रेंड चाहे आयनाइजेशन का हो चाहे एटॉमिक का हो, किसी का भी हो, एटॉमिक रेडियस का, सब यहीं से गवर्न होते हैं। ध्यान से सुन लो, लेफ्ट टू राइट जाऊंगा तो जेड इफेक्टिव बढ़ेगा, अगर मैं टॉप टू बॉटम जाऊंगा एक ग्रुप में तो जेड इफेक्टिव ऑलमोस्ट कांस्टेंट रहता है। तो जेड इफेक्टिव क्या रहता है, ऑलमोस्ट कांस्टेंट रहता है। वैल्यूज से भी आप देख सकते हो, वन पॉइंट थ्री जीरो एक जंप आया और उसके बाद ये पूरा का पूरा कांस्टेंट हो गया। क्लियर? आगे चलें। एक पर्टिकुलर एन के लिए order of distance of subshells ये होता है। तो ऑर्डर ऑफ शील्डिंग, यार जो शेल जितना पास रहेगी न्यूक्लियस के वो उतना ज्यादा शील्ड करेगी। क्या की पॉइंट है कि R of shell, R of shell, की पॉइंट क्या है यहां पे हमारा, हमारी ट्रिक क्या है कि R of shell is directly proportional to Z, directly proportional to sigma, shielding के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। जो जितना पास में रहेगा वो उतना ज्यादा शील्डिंग करेगा, तो जो जितना पास वो उतना ज्यादा शील्ड करेगा। यार कोई व्यक्ति अगर आपके बहुत करीब है तो वो आपको आपके दोस्तों के साथ घूमने देगा क्या? नहीं, बिल्कुल नहीं। अगर आपके कोई बहुत ज्यादा करीब आ जाता है तो दूसरों से दूरी बढ़ जाती है। तो अगर आपके कोई बहुत ही ज्यादा करीब है, अगर आपके कोई बहुत ही ज्यादा करीब है तो वो शील्डिंग ज्यादा करेगा। तो ऑर्डर ऑफ शील्डिंग क्या हो गई? S more than P more than D more than F. आपकी जिंदगी में ये बहुत ज्यादा काम आएगा कि डी और एफ बहुत बेकार शील्डिंग करते हैं, आगे जाके ये चीज आएगी। तो अब अगर हम जेड इफेक्टिव आयंस के लिए कैलकुलेट करें तो जितना ज्यादा पॉजिटिव चार्ज होगा, Z effective is directly proportional to positive charge, Z effective is inversely proportional to negative charge, मतलब वन अपॉन नेगेटिव लिखना है अपने को यहाँ पे, inversely proportional to one upon negative, मतलब directly proportional to one upon negative charge या inversely proportional to negative charge. क्यों भैया ऐसा? यार जितना ज्यादा पॉजिटिव चार्ज बढ़ाते जाओगे मतलब आप इलेक्ट्रॉन्स हटा रहे हो, जितने इलेक्ट्रॉन्स हटा रहे हो उतना रिपल्शन कम कर रहे हो, जितना रिपल्शन कम कर रहे हो तो नेट अट्रैक्शन बढ़ रहा है। उसी का उल्टा सोच लेते हैं, मान लो हम इलेक्ट्रॉन्स ऐड करते जा रहे हैं तो आप सिग्मा में कंट्रीब्यूशन बढ़ाते जा रहे हो इलेक्ट्रॉन्स का, और पॉइंट थ्री फाइव से मल्टीप्लाई होता जाएगा, होता जाएगा, होता जाएगा, तो जेड इफेक्टिव कम होता जाएगा। तो जैसे जो कैटायंस होते हैं उनका जेड इफेक्टिव उसके एलिमेंट से, जैसे Fe plus two का जेड इफेक्टिव Fe से ज्यादा होगा, सिमिलरली F माइनस का जेड इफेक्टिव F से कम होगा। क्लियर? चले आगे। चलो अब बात करते हैं एटॉमिक रेडियस की। सबसे पहले तो हमको यह समझना जरूरी है कि यार एटॉमिक रेडियस को मेजर करना is very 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 difficult. क्यों? क्योंकि यार ये बहुत हाइपोथेटिकल चीज है। हमको ये पता है कि ऑर्बिटल्स होते हैं, ऑर्बिटल्स का मतलब ये होता है प्रोबेबिलिटी होती है, तो इलेक्ट्रॉन को पाने की प्रोबेबिलिटी तो इंफिनिटी पे भी रहती है। तो मैं मानूं क्या कि ये इलेक्ट्रॉन कहां है? तो हम क्या करते हैं, जहां तक 90% पाने की प्रोबेबिलिटी है उसको मान लेते हैं कि यार ये हमारा एटॉमिक रेडियस हो जाएगा। ठीक है, तो क्योंकि एक सिंगल एटम का आइसोलेशन डिफिकल्ट है और क्योंकि कोई वेल डिफाइंड बाउंड्री नहीं है, इसलिए एटॉमिक रेडियस को नापने में दिक्कत आती है। चार तरह के रेडियस होते हैं, कोवेलेंट, आयनिक, मेटालिक और वॉन्डरवॉल। हमारे काम का होता है कोवेलेंट रेडियस और आयनिक रेडियस। नापते कैसे हैं? दो न्यूक्लियस के बीच का डिस्टेंस नाप लेते हैं, तो डी ओ ओ, और उसको क्या कर देते हैं, आधा। तो रेडियस कैसे नापते हैं? मान लो ऑक्सीजन का रेडियस नापना है, ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल पकड़ के लाऊँगा, दोनों ऑक्सीजन के एटम के बीच का डिस्टेंस नाप लूँगा और उसको बीच में से काट दूँगा। जितना डिस्टेंस आएगा वो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा एटॉमिक रेडियस। ठीक है, पक्का। वॉन्डरवॉल रेडियस कैसे नापेंगे? जैसे हीलियम ये है, यहाँ पे भी हीलियम है, ये एक दूसरे से बहुत दूर रहते हैं, तो ये डिस्टेंस पकड़ लेंगे, इसका आधा कर देंगे और नाप देंगे। इसीलिए वॉन्डरवॉल रेडियस बहुत ज्यादा आता है। तो अगर आपको कहीं पे हीलियम का रेडियस लिखा हुआ मिलेगा तो वो आपको बहुत ज्यादा लगेगा, एक्स्ट्राऑर्डिनरी लार्ज। क्यों? क्योंकि एटम्स पास पास आ ही नहीं रहे, तो हमको जबरदस्ती की गलत वैल्यू हो रही है। ठीक है, factors affecting atomic size are, यार अब एटॉमिक साइज कैसे होगी, जितनी ज्यादा आप, अच्छा चलो अब इसमें एक बात और कर लेते हैं, इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के पास कब आएगा? इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के पास कब आएगा? यार अगर मैं फोर्स बढ़ा रहा हूं, मतलब मैं पॉजिटिव चार्ज बढ़ा रहा हूं, तो वो इलेक्ट्रॉन को अपने पास ज्यादा खींचेगा।
जो न्यूक्लियस है वो इलेक्ट्रॉन्स को अपनी तरफ ज्यादा खींच के रखेगा, तो एटॉमिक रेडियस क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो यार जैसे जैसे जेड इफेक्टिव बढ़ता है एटॉमिक रेडियस कम होता है। तो जब मैं लेफ्ट टू राइट जाता हूं एक पीरियड में तो एटॉमिक रेडियस क्या होता है, कम होता है। जब मैं लेफ्ट टू राइट जाता हूं तो एटॉमिक रेडियस कम होता है। पर जब मैं डाउन द ग्रुप जाता हूं, जब मैं डाउन द ग्रुप जाता हूं तो एन बढ़ता है, एन बढ़ता है तो एटॉमिक रेडियस भी बढ़ेगा। अगर मेरे को कहीं पे कंपेयर करना पड़े कि नंबर ऑफ शेल बढ़ रही है कि जेड इफेक्टिव, तो मेरे को हमेशा नंबर ऑफ शेल को देखना पड़ेगा। साइज डोमिनेंट फैक्टर होता है, मतलब increase in N is the dominant factor in case of, in case of क्या, इन केस ऑफ अपना एटॉमिक रेडियस। क्लियर है? आगे चलें, पक्का? मैग्नीट्यूड ऑफ नेगेटिव चार्ज जैसे जैसे इंक्रीज करेगा एटॉमिक रेडियस भी इंक्रीज करेगा। क्यों? क्योंकि जैसे जैसे नेगेटिव चार्ज बढ़ेगा रिपल्शन बढ़ेगा, रिपल्शन बढ़ेगा तो ज-, रहने के लिए ज्यादा जगह चाहिए, जितनी ज्यादा जगह चाहिए एटम उतना फूलेगा। तो आप जैसे जैसे नेगेटिव चार्ज बढ़ाओगे रिपल्शन बढ़ेगा, रिपल्शन बढ़ने के कारण दूरी बढ़ेगी, दूरी बढ़ने के कारण एटॉमिक साइज बढ़ जाएगी। आप अगर पॉजिटिव चार्ज बढ़ाओगे तो मतलब इलेक्ट्रॉन पे और ज्यादा फोर्स लगने लग गया, क्योंकि रिपल्शन तो आपने हटा दिया, अट्रैक्शन उतना का उतना ही है, तो रिपल्शन हटने से जेड इफेक्टिव बढ़ गया, जेड इफेक्टिव बढ़ने से इलेक्ट्रॉन पास आ जाएगा। तो जैसे जैसे पॉजिटिव चार्ज बढ़ेगा एटॉमिक रेडियस कम होगा, यहां पे नेगेटिव चार्ज बढ़ने से एटॉमिक रेडियस बढ़ता है। ठीक है, क्लियर? अगर हम periodic variation of atomic size की बात करें तो ये हमने पढ़ लिया, पीरियड में लेफ्ट से राइट जाते हैं तो एटॉमिक साइज कम होती है क्योंकि जेड इफेक्टिव बढ़ रहा है। अब ये चीज आपको याद रखनी है, ये कई बार पूछी जा चुकी है। यहां पे डेंजर साइन है, यहां पे क्या है, यहां पे डेंजर साइन चल रहा है। क्या बोल रहा हूं मैं, यहां पे डेंजर साइन आ गया है भैया, डेंजर साइन आ गया है। और डेंजर साइन क्या है कि यार लेफ्ट टू राइट पीरियड में जाने पर आपने बोला था कि साइज बढ़ेगी, साइज कम होगी, सॉरी, लेफ्ट टू राइट हम पीरियड में जाएंगे तो आपने बोला था साइज कम होगी, यहां से लेकर यहां तक तो साइज कम होती है। पर ये जो तीनों हैं भाई बंधु, आयरन, कोबाल्ट और निकल, यहां पे तीनों की साइज ऑलमोस्ट बराबर रहती है। और कॉपर और जिंक में जाते हैं तो हद हो जाती है, साइज इंक्रीज कर जाती है। ये जो डी ब्लॉक वाले होते हैं इनका कोई ईमान धर्म नहीं होता है, ये जो डी ब्लॉक वाले होते हैं इनका कोई ईमान धर्म नहीं होता है। तो यहां पे चल क्या रहा है कि जब हम लेफ्ट से राइट जा रहे हैं तो न्यूक्लियर फोर्स बढ़ रहा है, पर शील्डिंग ठीक है, पर बहुत सारे डी के इलेक्ट्रॉन्स होते ही क्योंकि ये पुअर शील्डिंग कर लेते हैं तो ये कोबाल्ट के इलेक्ट्रॉन्स को पास खींच लेते हैं, निकल के इलेक्ट्रॉन को और पास खींच लेते हैं, ठीक है। और यहां पे तो शील्डिंग इतनी ज्यादा हो जाती है इनकी पुअर शील्डिंग की भैया साइज में इंक्रीमेंट आ जाता है, ठीक है। बहुत गंदे वाले यहां पे शील्डिंग बढ़ जाती है तो इसलिए साइज बढ़ जाती है। क्लियर है? तो आप यहां से भी देख सकते हो, ये भी खतरे की घंटी है कि यार यहां पे क्या हो रहा है देखो, ये कौन सी सीरीज है? ये जो रेड है ये 5D सीरीज है, ये जो ब्लू है ये 4D सीरीज है, और ये जो ग्रीन है ये 3D सीरीज है। तो हमने क्या देखा था, डाउन द ग्रुप जाऊंगा तो एटॉमिक रेडियस बढ़ेगा, तो मैं डाउन द ग्रुप गया, 3D से 4D में गया तो एटॉमिक रेडियस बढ़ गया, पर 4D और 5D का एटॉमिक रेडियस ऑलमोस्ट बराबर होता है। ये सवाल बहुत बार आ चुका है कि जिरकोनियम और हॉफनियम की एटॉमिक राइट, एटॉमिक साइज क्या होती है, आंसर जाएगा सिमिलर होती है। बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा गया है कि what is the atomic size, मतलब which of the following is the correct order of atomic size of atomic size of zirconium and hafnium. एक ऑप्शन रहता है ए आर मोर देन, मतलब, अ, sorry Z R more than H F, दूसरा रहता है H F less than Z, uh, less than Z R, H F almost equal to वो ये वाला साइन होता है ना सिमिलैरिटी वाला, ये आ जाता है, और नन ऑफ दीज, आंसर जाएगा सिमिलैरिटी वाला। तो ये चीज आपको याद करनी है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो 4D और 5D की साइज सिमिलर हो जाती है। तो ये जो भी काम है, ये जो भी किया धरा है, ये लैंथेनाइड्स का है। क्यों? क्योंकि लैंथेनाइड्स में बहुत सारे इलेक्ट्रॉन जो है वो 4D के ऐड हो रहे हैं, ठीक है, 4F के ऐड और एक्टिनॉइड्स में भी होता है। तो लैंथेनाइड्स के बीच में आ जाने के कारण, किसके बीच में आ जाने के कारण? लैंथेनाइड्स के बीच में आ जाने के कारण जो 4D और 5D की साइज सिमिलर हुई है उसको बोला जाता है लैंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन। उसको क्या बोला जाता है? उसको बोला जाता है लैंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन। क्या बोला जाता है? लैंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन बोला जाता है। 4D और 5D की सीरीज की साइज ऑलमोस्ट इक्वल हो गई है लैंथेनाइड्स के बीच में आने पर, इसको लैंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन बोला जाता है। तो जो एटॉमिक रेडियस से दूसरे जो क्वेश्चन बनता है सबसे ज्यादा, वो लैंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन का बनता है। किसका बनता है? लैंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन का बनता है। क्लियर? अब हम आ जाते हैं आयनाइजेशन एनर्जी पर। आयनाइजेशन एनर्जी क्या होती है, उसकी डेफिनेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको आउटर मोस्ट शेल में से इलेक्ट्रॉन निकालना है एक आइसोलेटेड गैसियस एटम के अंदर से। आयनाइजेशन एंथैल्पी या आयनाइजेशन एनर्जी का मतलब क्या होता है कि हमको इलेक्ट्रॉन्स को बाहर निकालना है। अब हम क्या कर रहे हैं, हमको ये देखना है कि यार अगर मेरे को एक इलेक्ट्रॉन बाहर निकालना है, जिंदगी में इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालना आपके बहुत काम आता है। जो आपके घर पे बिजली आ रही है जिससे आप अपना फोन चार्ज कर पा रहे हो, तो वहां पे बिजली आने में होता क्या है, इलेक्ट्रॉन्स ही तो इधर से उधर घूमते रहते हैं, तो आपको मेटल से इलेक्ट्रॉन को दूर लेके जाना पड़ता है। तो ये बहुत कॉमन अकरेंस है। तो उसके लिए हमको कितनी एनर्जी चाहिए, वो होती है आयनाइजेशन एनर्जी या आयनाइजेशन एंथैल्पी। पर हमको डेफिनेशन का ध्यान रखना पड़ेगा। जैसे मान लो ये मेरा एक ऑक्सीजन का एटम है, अगर ये अकेला है और आप इसमें से इलेक्ट्रॉन को बाहर निकाल रहे हो तो कहलाएगा आयनाइजेशन एनर्जी। पर अगर ये अकेला नहीं है, ये दुकेला है, यहां पे एक और ऑक्सीजन का एटम है और आपने अब इसमें से इलेक्ट्रॉन को बाहर निकाला तो ये आयनाइजेशन एनर्जी नहीं कहलाएगा।
क्या बोल रहा हूं मैं? ये आयनाइजेशन एनर्जी नहीं कहलाएगा। या फिर आपके पास एल्यूमिनियम है, सॉलिड है, मेटल की तरह एकदम सॉलिड है, इसके इलेक्ट्रॉन को आपने बाहर निकाला, आयनाइजेशन एनर्जी नहीं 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 कहलाएगा। पहले आपको एल्यूमिनियम को गैस बनाना पड़ेगा, उसमें से इलेक्ट्रॉन को निकालोगे तो आयनाइजेशन एनर्जी कहलाएगा। ठीक है, क्लियर है? तो अगर आप, अगर आप किसी से भी इलेक्ट्रॉन निकाल रहे हो तो आयनाइजेशन एनर्जी नहीं कहलाएगा। ठीक है, तो आयनाइजेशन एनर्जी की डेफिनेशन क्या हो गई? आयनाइजेशन एनर्जी की डेफिनेशन हो गई कि यार most loosely bounded outermost shell electron एक आइसोलेटेड गैसियस एटम से हमको निकालना है और जो मिनिमम एनर्जी देनी पड़ेगी। जैसे फॉर एग्जांपल मान लो ये ऑक्सीजन का है, ऐसे रैंडम डेटा ले रहा हूं, आपको इसके इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालने के लिए मान लो 100 किलो जूल एनर्जी देनी पड़ेगी मिनिमम। तो यार अगर आप 150 किलो जूल दोगे तो ऑब्वियसली इलेक्ट्रॉन निकल ही जाएगा। 100 किलो जूल पे ही निकल रहा है तो 150 किलो जूल पे तो निकल जाएगा ना। तो मैं आयनाइजेशन किसको बोलूं, इसको बोलूं कि इसको बोलूं? जो मिनिमम है उसको आयनाइजेशन एनर्जी बोला जाएगा। पहला इलेक्ट्रॉन निकाला तो पहली आयनाइजेशन एनर्जी कहलाएगी। मतलब अगर मैं ऑक्सीजन से ऑक्सीजन माइनस बनाऊंगा या फिर मैं एम से एम प्लस बनाया तो फर्स्ट आयनाइजेशन एनर्जी, फिर एम प्लस से एम प्लस टू बनाया तो second ionization energy, M plus two से एम प्लस थ्री बनाया तो थर्ड आयनाइजेशन एनर्जी। और जो सक्सेसिव आयनाइजेशन एनर्जीज होती है, क्या बोल रहा हूं मैं, ध्यान से सुनना, जो सक्सेसिव आयनाइजेशन एनर्जीज होती है वो सारी की सारी पिछली वाली से ज्यादा होती है। एम प्लस में जेड इफेक्टिव बढ़ गया तो अगला इलेक्ट्रॉन निकालना और ज्यादा मुश्किल हो जाएगा। एम प्लस टू में जेड इफेक्टिव और ज्यादा बढ़ गया तो उसका अगला इलेक्ट्रॉन निकालना और ज्यादा मुश्किल हो जाएगा। आयनाइजेशन एनर्जी को कौन कौन इफेक्ट करता है भाई? आप जितनी ज्यादा साइज बढ़ाओगे, एक तो ये इलेक्ट्रॉन है, मतलब ये न्यूक्लियस है, इलेक्ट्रॉन यहां पे बैठा है, और एक ये बड़ा एटम है, चार्ज उतना ही ऑलमोस्ट, इलेक्ट्रॉन आपने बहुत दूर कर दिया तो साइज दूर होने से इस पे फोर्स कम हो गया है, फोर्स कम होने से इसके इलेक्ट्रॉन को निकालना आसान हो जाएगा। जेड इफेक्टिव तो यार बहुत सिंपल है, जितना ज्यादा पॉजिटिव चार्ज होगा, जितना ज्यादा जेड इफेक्टिव होगा, फोर्स उतना ज्यादा ही लग रहा होगा, तो आपको इलेक्ट्रॉन निकालने में उतनी ज्यादा तकलीफ आएगी। तो जैसे जैसे जेड इफेक्टिव बढ़ाते जाओगे आयनाइजेशन एनर्जी भी बढ़ती जाएगी। तो मतलब अगर मैं left to right in a group जा रहा हूं, sorry left to right in a period जा रहा हूं, अगर मैं एक पीरियड में लेफ्ट टू राइट जा रहा हूं तो मेरा जेड इफेक्टिव बढ़ता है, ये हमने याद कर लिया, तो आयनाइजेशन एनर्जी भी बढ़ेगी। इसका मतलब सोडियम में से इलेक्ट्रॉन निकालना इज वेरी इजी, पर क्लोरीन में से इलेक्ट्रॉन निकालना इज वेरी टफ। क्यों? क्योंकि लेफ्ट टू राइट जा रहा हूं तो जेड इफेक्टिव बढ़ रहा है, जेड इफेक्टिव बढ़ने से आयनाइजेशन एनर्जी बढ़ रही है, तो इलेक्ट्रॉन निकालना हो जाएगा मुश्किल। इलेक्ट्रॉन निकालना क्या हो जाएगा? मुश्किल हो जाएगा। ठीक है, जिसकी ऑक्सीडेशन स्टेट ज्यादा होगी उसकी ज्यादा आयनाइजेशन एनर्जी होगी, सक्सेसिव आयनाइजेशन एनर्जी ज्यादा होती है, ये हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। और जितनी ज्यादा पेनिट्रेशन पावर होगी, मतलब इलेक्ट्रॉन उतना ही ज्यादा पास है, इलेक्ट्रॉन जितना ज्यादा पास है उसको निकालना उतना ही हो जाएगा मुश्किल।
डेंजर साइन, अगर हाफ फिल्ड या फुली फिल्ड कॉन्फ़िगरेशन है, जैसे नाइट्रोजन और ऑक्सीजन के केस में, तो वैसे तो लेफ्ट टू राइट जाने पर आयनाइजेशन एनर्जी बढ़नी चाहिए थी, पर ये एक्सेप्शन हो जाता है, आयनाइजेशन एनर्जी हो जाती है कम। क्यों? क्योंकि ये स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन है। सिमिलरली बेरिलियम और बोरोन में आप इधर जाओगे तो आयनाइजेशन एनर्जी बढ़नी चाहिए थी, पर एक्चुअली में कम हो जाती है। मतलब क्या हो जाती है? कम हो जाती है। तो जब भी फुली फिल्ड या हाफ फिल्ड कॉन्फ़िगरेशन आएगा तो जस्ट एक नेक्स्ट इंटरमीडिएट से कंपेयर करना। अब इसका भी मतलब समझाता हूं। जब मैं इधर जाता हूं तो आयनाइजेशन एनर्जी मेरी एक्चुअली में तो कम होती है। मतलब आप ये नहीं बोल सकते कि सर बेरिलियम और ऑक्सीजन में बेरिलियम की आयनाइजेशन एनर्जी ज्यादा होगी, ये पाप हो जाएगा। आप बेरिलियम का कंपैरिजन सिर्फ बोरोन से कर सकते हो, नाइट्रोजन का कंपैरिजन फ्लोरीन से नहीं करोगे। किससे करोगे? सिर्फ ऑक्सीजन से। एक नेक्स्ट वाले से उसका कंपैरिजन आप करोगे, ठीक है, क्लियर है? तो इसका ध्यान रखना, ये डेंजर साइन है। अच्छा मैं आपको फिर बता देता हूं, यहां से किसी ना किसी शिफ्ट में सवाल आएगा, लिख के ले जाओ, यहां से सवाल आएगा, ये पक्का है, हर साल आता है, जेई नहीं तो नीट में आएगा। क्लियर? चले आगे, चलो। आयनाइजेशन एनर्जी गैलियम की एल्यूमिनियम से ज्यादा हो जाती है और 5D सीरीज की 4D सीरीज से ज्यादा होती है, ये लैंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन के कारण और ये 3D की पुअर शील्डिंग के कारण। तो इसको याद कर लेना है और इसको अभी के अभी याद कर लेना है। अगला मेटल की रिएक्टिविटी, यार जितनी कम आयनाइजेशन एनर्जी होगी मतलब इलेक्ट्रॉन को निकालना उतना आसान, मतलब थोड़ी सी एनर्जी देने पर अगर कोई मेटल इलेक्ट्रॉन निकाल रहा है तो वो ज्यादा रिएक्टिव है। तो बहुत सिंपल है की पॉइंट कि जितनी कम आयनाइजेशन एनर्जी होगी मेटल उतना ही रिएक्टिव होगा। तो सीजियम सबसे ज्यादा रिएक्टिव होता है, फिर उसके बाद रुबिडियम, फिर पोटेशियम, फिर सोडियम, ठीक है। तो इस तरह से रिएक्टिविटी ऑफ मेटल डिक्रीज करती है। क्लियर है? ऑक्सीडेशन स्टेट किसी भी इलेक्ट्रॉन की, जैसे कई बार हम बोलते हैं कि यार Mg2 plus more stable than Mg plus one, ठीक है, या फिर Al3 plus more stable than Al2 plus, या फिर Mg2 plus more stable than Mg3 plus। तो ये हम कैसे बोलते हैं? इसका ये बहुत सिंपल सा होता है कि अगर सक्सेसिव आयनाइजेशन एनर्जी में 16 इलेक्ट्रॉन वोल्ट या उससे ज्यादा का गैप है तो लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट स्टेबल होगा। जैसे इसके केस में जो गैप है वो ग्रेटर देन 16 इलेक्ट्रॉन वोल्ट का है, पर अगर gap less than equal to eleven, 11 electron volt का है तो हायर ऑक्सीडेशन स्टेट स्टेबल होगा। जैसे एल्यूमिनियम के केस में Al3 plus और Al2 plus के बीच का जो गैप है वो किसके बीच का है? वो 11 इलेक्ट्रॉन वोल्ट से कम का है, less than equal to 11 electron volt. तो कौन सा वाला ज्यादा स्टेबल हो जाएगा? हायर ऑक्सीडेशन स्टेट ज्यादा स्टेबल हो जाएगा, ठीक है। इसका आंसर हो जाएगा 2, क्योंकि यहां पे ह्यूज जंप है। तो जहां पे भी, सॉरी यहां पे कहां पे ह्यूज जंप है? फोर्थ पे ह्यूज जंप है, तो छोटा जंप है। यहां पे ह्यूज जंप है भाई, 46.8 से सीधा 162.2 हो गई है। तो जहां पे भी ह्यूज जंप आ जाए मतलब जस्ट उसके पहले वो क्या बन गया है, जस्ट उसके पहले वो नोबल गैस बन गया है। तो हमारा आंसर सही क्या हो जाएगा, सिलिकॉन हो जाएगा। इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी हुआ क्या, बाहर से एक इलेक्ट्रॉन चलता हुआ आया किसी भी एटम की तरफ, तो मोस्ट ऑफ द केसेस में एक एनर्जी रिलीज हो गई, कुछ एक केसेस में एनर्जी हमको देनी पड़ती है। तो जब भी एनर्जी का आदान प्रदान हुआ किसमें, एक आइसोलेटेड गैसियस एटम में एक इलेक्ट्रॉन ऐड करने पर, तो उसको बोला जाता है इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी। क्या बोला जाता है, इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी बोला जाता है। तो एक्स गैस में हमको इलेक्ट्रॉन ऐड करना था, एक्स माइनस बना, तो उसको बोला जाता है इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी। इससे इस बार बहुत क्वेश्चन आए हैं, ठीक है। ईजीई पॉजिटिव होती है negative, most of the cases में फर्स्ट ईजीई, मतलब जिसको हम लिखते हैं ईजीई वन, ये नेगेटिव होती है हर केस में। For all EGE second positive होती है, दिस इज फॉर ऑल। इसमें तीन एक्सेप्शंस होते हैं, क्या बोल रहा हूं मैं, ईजीई फर्स्ट ईजीई में तीन एक्सेप्शन होते हैं। कौन कौन से होते हैं, नाइट्रोजन, बेरिलियम और नियॉन। इनकी जो फर्स्ट ईजीई है वो पॉजिटिव होती है। इसकी जो फर्स्ट ईजीई है वो क्या होती है, वो पॉजिटिव होती है, ठीक है। इसकी जो फर्स्ट ईजीई है वो क्या होती है, वो पॉजिटिव होती है। तो पीरियड के अंदर ईजीई ज्यादा नेगेटिव हो जाती है generally as we go from left to right in a period. जैसे जैसे हम लेफ्ट टू राइट जाते हैं एक पीरियड में, तो ईजीई की वैल्यू मैग्नीट्यूड में बढ़ती जाती है, मतलब वो नेगेटिव में और कम होती जाती है। बच्चे जनरली कंफ्यूज हो जाते हैं यार, जैसे मान लो फॉर एग्जांपल अगर लिथियम की माइनस टेन है तो फिर फ्लोरीन तक जाते जाते वो माइनस वन फिफ्टी हो जाएगी, तो मैग्नीट्यूड तो बढ़ गया पर नेगेटिव साइन के साथ बढ़ा, ठीक है। तो मैग्नीट्यूड बढ़ जाता है। ध्यान किसका रखना है, नाइट्रोजन का, बेरिलियम का और नियॉन का, इनकी ईजीई पॉजिटिव होती है। ध्यान किसका रखना है, नाइट्रोजन का, बेरिलियम का और नियॉन का, इनकी ईजीई पॉजिटिव होती है। क्लियर है? चले आगे। ग्रुप के अंदर या देखो लेफ्ट टू राइट जब भी मैं पीरियड में जाऊंगा तो ईजीई बढ़ेगी, मैग्नीट्यूड बढ़ेगा, ईजीई का मैग्नीट्यूड बढ़ेगा। अच्छा एक चीज और बता दूं, ईजीई के आगे जब हम माइनस साइन लगा देते हैं तो वो बन जाती है इलेक्ट्रॉन अफिनिटी। बहुत सारे बच्चे इसमें भी कंफ्यूज रहते हैं, इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी क्या होती है और इलेक्ट्रॉन अफिनिटी क्या होती है। कुछ नहीं होता, सिर्फ साइन का डिफरेंस है। आप इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी को माइनस से मल्टीप्लाई कर दो तो आपको इलेक्ट्रॉन अफिनिटी मिल जाएगा। लोगों ने यार खुशी खुशी में मजे मजे में ये टर्म बना दी, हुआ कुछ नहीं और एक टर्म और बन गए हमारे को समझने के लिए, ठीक है, क्लियर। अगर हम ग्रुप में जाते हैं तो जैसे जैसे हम नीचे जाते हैं तो न्यूक्लियस से डिस्टेंस बढ़ रहा है, तो जो सामने से इलेक्ट्रॉन आएगा उसको कम फोर्स फील होगा, कम फोर्स फील होगा तो एनर्जी कम रिलीज होगी, इसलिए ईजी इलेक्ट्रॉन अफिनिटी जो है वो डाउन द ग्रुप जाने पर कम होती जाएगी।
अब पूरे इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी का सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको बता देता हूं, और वो ये है कि भैया जो सेकंड पीरियड की इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी होती है वो थर्ड पीरियड से कम होती है। ये very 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 important point है। इसी से सवाल आया था, इसी से सवाल आएगा। मतलब अगर मेरे को कंपेयर करना है फ्लोरीन और क्लोरीन में कि किसकी इलेक्ट्रॉन अफिनिटी ज्यादा होगी, तो आंसर आएगा क्लोरीन, क्योंकि फ्लोरीन का साइज बहुत छोटा है। बहुत छोटा आने के कारण वो रिपल्शन ज्यादा करेगा। रिपल्शन ज्यादा करने के कारण क्या हो जाएगा कि इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी या इलेक्ट्रॉन अफिनिटी फ्लोरीन की हो जाएगी कम और क्लोरीन की हो जाएगी ज्यादा। आइडियली ऐसा नहीं होना चाहिए था। डाउन द ग्रुप जाने पर इलेक्ट्रॉन अफिनिटी कम होती है, पर सेकंड और थर्ड पीरियड में बढ़ जाती है। क्वेश्चन यहीं से आएगा, क्वेश्चन यहीं से आएगा। इसी वीडियो के कमेंट में आके लिख देना कि सर हां हमारी भी शिफ्ट में यहां से क्वेश्चन आया था। ठीक है, अब ये मेरी फेवरेट टर्म होती है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। यहां पे मैंने बहुत सारे दिल भी लगा रखे हैं। क्या बोल रहा हूं मैं कि यहां पे बहुत सारे हमने दिल भी लगा रखे हैं। क्यों? क्योंकि यहां पे कोई एक्सेप्शन नहीं होते। ये क्योंकि एक हाइपोथेटिकल टर्म है, हमने बनाई है, तो हमने इंश्योर किया है कि कोई भी एक्सेप्शंस नहीं आए। एक कोवेलेंटली बॉन्डेड एटम में शेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींचने की टेंडेंसी को बोलते हैं इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। जैसे मान लो मेरा एक एचएफ का बॉन्ड है, तो ये एफ अपनी तरफ खींच लेगा इलेक्ट्रॉन्स, तो ये इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कहलाएगी। मेरा मान लो, अम, आईसीएल का बॉन्ड है, तो क्लोरीन अपनी तरफ इलेक्ट्रॉन्स खींच लेगा क्योंकि ये ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है। तो शेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, इन वाले इलेक्ट्रॉन्स को खींचने की एबिलिटी को बोलते हैं इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। ये कोई एनर्जेटिक टर्म नहीं है। जैसे जैसे आप लेफ्ट टू राइट जाओगे एक पीरियड के अंदर तो ईएन बढ़ेगा, जैसे जैसे आप टॉप टू बॉटम आओगे ग्रुप के अंदर तो ईएन भी कम होगा। तो याद क्या करना है, लेफ्ट टू राइट जाऊंगा ईएन बढ़ेगा, टॉप टू बॉटम आऊंगा ईएन कम होगा। तीन लोगों ने इस पे काम किया, मुलिकन जैफ, एल्फ्रेड रोशो, यहां पे एक एफ है, और पॉलिंग स्केल। हमारे लिए जो मेन होता है वो होता है पॉलिंग स्केल। पॉलिंग स्केल की हमको वैल्यूज याद होनी चाहिए। जैसे एफ की होती है 4, ऑक्सीजन की होती है 3.5, नाइट्रोजन की होती है 3, क्लोरीन की भी अराउंड होती है 3। ये चार याद कर लो, इसके अलावा याद करने की जरूरत नहीं है। फास्फोरस, हाइड्रोजन और कार्बन की ऑलमोस्ट सिमिलर होती है। ठीक है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, जितना ज्यादा आप चार्ज पॉजिटिव करते जाओगे, मतलब जितना ज्यादा पॉजिटिव चार्ज बढ़ेगा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी भी बढ़ेगी, क्योंकि जेड इफेक्टिव बढ़ रहा है। Electronegativity directly proportional to Z effective. एक की पॉइंट याद कर लो, बाकी आपको सब आता है। Electronegativity directly proportional to Z effective. तो पॉजिटिव चार्ज बढ़ेगा तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी भी बढ़ेगी। तो आप देख रहे हो Fe plus three की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है Fe plus two से, उसकी ज्यादा है Fe से। एनायन कम इलेक्ट्रोनेगेटिव होते जाएँगे जैसे जैसे आप चार्ज बढ़ा रहे हो। तो की पॉइंट क्या है, ये सारे की पॉइंट लिखते जाना। नेगेटिव चार्ज बढ़ेगा तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम होगी, जैसे जैसे नेगेटिव चार्ज बढ़ेगा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम होगी। तो anion will be less electronegative than atom, as the negative charge on the anion increases electronegativity decreases. आप जितनी ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ाते जाओगे उतना ज्यादा वो इलेक्ट्रॉन्स को अपने पास खींचेगा। जैसे मान लो एच एच है, ठीक है, या फिर कोई भी एक एच एक्स है। अब आपने एक्स का क्या किया, साइज सिमिलर रख के आपने एक्स की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ा दी, तो ये इलेक्ट्रॉन्स को अपनी तरफ खींच लेगा, तो हाइड्रोजन भी थोड़ा इसकी तरफ आएगा। तो यार इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जैसे जैसे बढ़ेगी एटॉमिक साइज वैसे वैसे कम होगी। ये आपको की पॉइंट लिखाई दिया था कि electronegativity directly proportional to Z effective, ठीक है। ये हमने पढ़ लिया कि डाउन द ग्रुप जाऊँगा तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम होगी, लेफ्ट टू राइट जाऊँगा पीरियड में तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ेगी। क्लियर। अब इसकी एप्लीकेशंस बहुत इंपॉर्टेंट है। जो जितना ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होगा, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ने से नॉन मेटेलिक कैरेक्टर बढ़ता है। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ने से क्या होता है, नॉन मेटेलिक कैरेक्टर बढ़ता है, ठीक है। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ने से क्या होता है, नॉन मेटेलिक कैरेक्टर बढ़ता है, और इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम होने से मेटेलिक कैरेक्टर बढ़ता है, ठीक है। तो लेफ्ट टू राइट जाऊँगा तो नॉन मेटल्स मिलते हैं, periodic table के राइट में सारे नॉन मेटल, नॉन मेटल्स मिलते हैं, और periodic table के लेफ्ट में सारे मेटल्स मिलते हैं। ऊपर की तरफ periodic table में नॉन मेटल्स ज्यादा है, नीचे की तरफ periodic table में नॉन मेटल्स कम है। क्यों? क्योंकि जब मैं डाउन द ग्रुप जाता हूँ तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम हो जाती है, तो मेटेलिक कैरेक्टर बढ़ जाता है। शूमाकर और स्टीवनसन ने एक लॉ दिया था कि अगर आपको कोई भी दो एटम के बीच का डिस्टेंस कैलकुलेट करना है तो आप उसका रेडियस प्लस दूसरे वाले एटम का radius minus 0.09 into electronegativity difference between the two atoms, minus electronegativity difference between the two atoms, ये फॉर्मूला लगा लेना, आंसर आ जाएगा। जैसे फॉर एग्जांपल मान लो एक का रेडियस 10 है ए का, बी का रेडियस 8 है, इन दोनों के बीच का इलेक्ट्रो, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस मान लो 1 का है, तो मेरा distance between A comma B, distance between A B हो जाएगा 10 प्लस 8 माइनस 0.09 इंटू 1, तो ये मेरा हो जाएगा 17.91 के बीच का इनका डिस्टेंस आ जाएगा। इतनी आसानी से ये फॉर्मूला अप्लाई हो जाता है, कभी-कभी इससे सवाल आ जाता है, ठीक है। अगर मैं नेचर ऑफ ऑक्साइड की बात करूँ तो जैसे जैसे आप लेफ्ट टू राइट जाओगे पीरियड के अंदर एसिडिक नेचर बढ़ेगा। Na2O बेसिक होता है, क्या होता है, Na2O बेसिक होता है, पर N2O5 एसिडिक होता है।
या फिर SO3 एसिडिक होता है। तो लेफ्ट टू राइट जाऊंगा पीरियड में तो एसिडिक नेचर बढ़ेगा, डाउन द ग्रुप जाऊंगा तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम होगी, तो बेसिक नेचर बढ़ेगा। तो अगर मैं बात करूं कि NaOH और CsOH में कौन ज्यादा बेसिक है, तो C H, CsOH ज्यादा बेसिक है एज कंपेयर टू NaOH। तो left side of the periodic table, देखो left side of the periodic table, एकदम लेफ्ट में periodic table के आपको बेसिक ऑक्साइड्स मिलेंगे। क्या मिलेंगे? बेसिक ऑक्साइड्स। बीच में मेटलॉइड्स टाइप के कंपाउंड होते हैं जो मेटल और नॉन मेटल दोनों की प्रॉपर्टी रखते हैं, तो एम्फोटेरिक ऑक्साइड्स मिलेंगे। और सबसे राइट में एसिडिक ऑक्साइड मिलेंगे। ठीक है, इसके अलावा जैसे जैसे आप ऑक्सीडेशन स्टेट बढ़ाते जाते हो, इसमें सल्फर प्लस सिक्स में है, इसमें प्लस फोर में है, इसमें नाइट्रोजन प्लस फाइव में है, इसमें प्लस थ्री में है, तो जैसे जैसे ऑक्सीडेशन स्टेट बढ़ेगा एसिडिक नेचर बढ़ेगा। तो ऑक्सीडेशन स्टेट बढ़ेगा, एसिडिक नेचर भी बढ़ेगा। तो ऑक्सीडेशन स्टेट बढ़ा। तो अपन आ गए हैं ट्रिक पे। कौन सी फैमिली है भैया अपने पास? बोरोन फैमिली, बैंगन आलू गाजर इन थैला। ठीक है, तो बोरोन, एल्यूमिनियम, गैलियम, इंडियम और थैलियम। तो बैंगन आलू गाजर इन अ थैला। बोरोन टिपिकल एक नॉन मेटल होता है। अब जैसे हम बोरोन से नीचे आते हैं तो थोड़ा थोड़ा मेटेलिक कैरेक्टर आना शुरू हो जाता है। एल्यूमिनियम तो मेटल है, पर बहुत सारी सिमिलर प्रॉपर्टीज गैलियम के जैसा दिखाता है जो खुद एक नॉन मेटल है। तो एल्यूमिनियम मेटल बीच में फंस गया, फिर गैलियम नॉन मेटल टाइप का, इंडियम और थैलियम एक्सक्लूसिवली मेटेलिक होते हैं कैरेक्टर में। तो इस ग्रुप में मोस्टली कौन है? मेटल्स हैं। अब यहां पे डेंजर साइन है, बहुत क्वेश्चन बनते हैं इन जनरल, इन जनरल, ठीक है, ये तो चलो सही है, ये तो कुछ नहीं है, ये तो एकदम सही है, बस यहां पे एक दिक्कत है कि ये हो गया है, एल्यूमिनियम को गैलियम के पहले होना चाहिए था। तो आपको ये चीज का याद रखना है कि गैलियम का एटॉमिक रेडियस एल्यूमिनियम से कम होता है poor shielding of three D electrons के कारण। किस लिए कम होता है? Poor shielding of three D electrons के कारण इसका एटॉमिक रेडियस कम हो जाता है। ये डेंजर साइन क्वेश्चन यहीं से उठते हैं। देखो एक्स्ट्रा थ्री डी के इलेक्ट्रॉन्स आ गए, ये गैलियम का कॉन्फ़िगरेशन है, ये एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन्स यहां पे फिल हुए हैं जो बहुत ही गंदी वाली पुअर वाली शील्डिंग करेंगे और गैलियम का साइज एल्यूमिनियम से छोटा कर देंगे। ठीक है, बॉइलिंग पॉइंट ऑर्डर फिर से danger sign. Generally boiling point is directly proportional to molecular mass, पर यहां पे होता क्या है कि इनके स्ट्रक्चर कुछ इस तरह से होते हैं कि यहां पे ग्रुप नंबर ग्रुप 13 में जब मैं डाउन द ग्रुप जाता हूं तो बॉइलिंग पॉइंट भी कम हो जाता है। ग्रुप 13 में डाउन द ग्रुप जाने पर बॉइलिंग पॉइंट कम हो रहा है, तो आपको ये याद रखना है। सेम हालत मेल्टिंग पॉइंट की हो रही है, सेम हालत आयनाइजेशन एंथैल्पी की हो रही है। और मेटेलिक कैरेक्टर में तो क्या हो रहा है, जैसे जैसे मैं नीचे जाता जा रहा हूं ग्रुप में मेटेलिक कैरेक्टर बढ़ता जा रहा है, वो इंपॉर्टेंट है। पर कौन से तीन ऑर्डर इंपॉर्टेंट है यहाँ पे? ये वाले तीन ऑर्डर यहाँ पे इंपॉर्टेंट है।
इससे सवाल बनेगा, ठीक है, इससे सवाल बनेगा। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी तो ठीक है, जैसे जैसे डाउन द ग्रुप जाऊंगा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम होती है, इसमें कोई एक्सेप्शन नहीं होता। इसकी डेंसिटी से भी क्वेश्चन आता है, तो डाउन द ग्रुप जाने पर, डाउन द ग्रुप जाने पर डी इंक्रीज कर रहा है, डाउन द ग्रुप जा रहा हूं तो डेंसिटी इंक्रीज कर रही है, डाउन द ग्रुप जाने पर डेंसिटी क्या कर रही है, इंक्रीज कर रही है। किसके लिए? हमारे ग्रुप 13 के एलिमेंट्स के लिए। तो सारी चीजें एक ही स्लाइड पे आपके लिए डाल दी है ताकि आपके लिए इजी हो जाएगा। केमिकल प्रॉपर्टीज की अगर हम बात करें तो बोरोन बहुत ही छोटा एलिमेंट होता है, तो उसकी जो पहली तीन आयनाइजेशन एनर्जी का सम है वो बहुत ज्यादा हो जाता है, इसलिए आपको boron rarely forms ionic compound, आपको बोरोन जो है वो प्लस थ्री में मिलेगा ही नहीं, कोई इतना बड़ा हुआ ही नहीं कि बोरोन से तीन इलेक्ट्रॉन ले जाए, तो बोरोन प्लस थ्री नहीं होता। तो ये जो बोरोन है ये हमेशा कोवेलेंट कंपाउंड्स ही बनाता है। बोरोन क्या बनाता है? कोवेलेंट कंपाउंड्स ही हमेशा बनाता है। सिर्फ p orbital electron may be involved in bonding. Gallium, indium और थैलियम में दोनों प्लस वन और plus three oxidation states observe होती है, पर थैलियम की प्लस वन ऑक्सीडेशन स्टेट उसकी प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट से ज्यादा स्टेबल होती है इनर्ट पेयर इफेक्ट के कारण। इसको भी आपको याद रखना है। इनर्ट पेयर इफेक्ट लगता है p block के, अ, एलिमेंट्स में, जो फाइव, फोर डी सीरीज वाले होते हैं और फाइव डी सीरीज वाले होते हैं, तो फाइव डी सीरीज में जो हायर ऑक्सीडेशन स्टेट होता है वो कम स्टेबल हो जाता है as compare to lower oxidation state. ठीक है, बोरोन के इंपॉर्टेंट कंपाउंड, तो इसका जो बोरोन का सबसे इंपॉर्टेंट कंपाउंड होता है वो वैसे बोरेक्स होता है, पर बी टू ओ थ्री भी एक ढंग ढंग का इंपॉर्टेंट कंपाउंड है। तो हम बी टू ओ थ्री को बोरेक्स से बनाते हैं या कॉलिमनाइट से बनाते हैं। ठीक है, तो हम बी टू ओ थ्री को बोरेक्स या कॉलिमनाइट से बनाते हैं। पानी के साथ रिएक्शन करवाएंगे H two B four O seven की, फिर एच थ्री बी ओ थ्री बनेगा, आप उसको हीट कर दो, तो ये इसका हीटिंग इफेक्ट भी हो गया, इसको अलग से भी ले लेंगे। ऑर्थोबोरिक एसिड का हीटिंग इफेक्ट बी टू ओ थ्री बनता है, जो कि होता है एक काफी इंपॉर्टेंट कंपाउंड किसका, बोरोन का। आप N A two B four O seven मतलब बोरेक्स से भी एसिड के साथ रिएक्शन करवा के ये बना सकते हो। और फिर H two B four O seven को आप क्या करो, H two B four O seven को पानी के साथ मिला दो, तो मल्टी स्टेप रिएक्शन हो गया। N A two B four O seven से क्या बनाया आपने, H two B four O seven बनाया, H two B four O seven से एच थ्री बी ओ थ्री बनाया और एच थ्री बी ओ थ्री से बी टू ओ थ्री बनाया। तो क्वेश्चन कैसा आएगा बता देता हूं। N A two B four O seven यहां पे आपको दे देंगे एच सी एल एक्स, फिर यहां पे आपको दे देंगे एच टू ओ वाई, फिर इसको हीट कर देंगे जेड, पूछ लेंगे which of the following are the correct combination of X Y and Z. तो आपको पता होना चाहिए N A two B four O seven से आप H two B four O seven बनाओगे तो एक्स हो जाएगा H two B four O seven, फिर पानी डालने से एच थ्री बी ओ थ्री बनाओगे तो एच थ्री बी ओ थ्री, और फिर हीट करने से बी टू ओ थ्री बनेगा। ये इस तरह से हो जाता है प्रिपेयर। बोरैक्स की प्रिपरेशन बहुत बड़ी लंबी चौड़ी है, इसको याद करने की जरूरत नहीं है, बस हमको ये पता होना चाहिए कि यार कोलेमनाइट से हम क्या बनाएंगे, बोरैक्स बनाएंगे। तो बोरैक्स किससे बनता है? कोलेमनाइट से बनता है। बोरैक्स किससे बनता है? कोलेमनाइट से बनता है, ठीक है। तो बोरैक्स अपना बनता है कोलेमनाइट से, ये इसका इंपॉर्टेंट है। हीटिंग इफेक्ट, अब क्वेश्चन यहां से बनते हैं। क्वेश्चन क्या आता है डायरेक्टली, बोरैक्स को हीट करूंगा तो क्या बनेगा? सोडियम मेटाबोरेट और बोरिक एनहाइड्राइड। तो कैसे बोलेंगे? Na2B4O7 को जब मैं हीट करता हूं X plus B two O three, identify X, या फिर हीट करता हूं तो B two O three plus X, identify X। तो ये आपको याद होना चाहिए है। तो जब मैं बोरैक्स को हीट करूंगा तो सोडियम मेटाबोरेट और बोरिक एनहाइड्राइड बनेगा, ठीक है। बोरैक्स पानी में डिसॉल्व हो जाता है और ऑर्थोबोरिक एसिड बनाता है। बोरैक्स पानी में डिसॉल्व होकर क्या बनाता है? ऑर्थोबोरिक एसिड। ये भी एक काफी इंपॉर्टेंट कंपाउंड है। ऑर्थोबोरिक एसिड की सबसे खास बात क्या है? बेसिसिटी वन है। बेसिकली क्या होता है कि ये जो अपना ऑर्थोबोरिक एसिड है, काफी इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनना, ये जो अपना ऑर्थोबोरिक एसिड है, आप इसमें से कभी भी H प्लस निकलता हुआ नहीं पाएंगे। ये H प्लस लूज नहीं करता है। सर ये H प्लस अगर लूज नहीं करता तो एसिड कैसे हुआ? ये एक लुईस एसिड है, ये OH से या OH माइनस से एक लोन पेयर एक्सेप्ट कर लेता है। BF3 की कहानी तो आपको पता ही होगी, इसके बाद वेकेंट ऑर्बिटल है, तो ये हमेशा एक लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करने के लिए रेडी रहता है, इसलिए ये बेसिसिटी वन वाला एसिड है, ठीक है। और ये इस तरह से एग्जिस्ट करता है, इंडिविजुअल मॉलिक्यूल की तरह से एग्जिस्ट नहीं करता, हाइड्रोजन बॉन्डिंग होने के कारण एक लेयर बन जाती है, एक शीट की तरह से एग्जिस्ट करता है। तो बोरैक्स को आप पानी के साथ रिएक्शन करवा दोगे एसिड की प्रेजेंस में तो बन जाएगा H3BO3। बोरिक एसिड का हीटिंग इफेक्ट H3BO3 से फाइनली क्या बनेगा? B2O3। फाइनल प्रोडक्ट याद रखना है, क्या याद रखना है? फाइनल प्रोडक्ट याद रखना है। यहां पे याद करने वाली बात क्या है कि ऑर्थोबोरिक एसिड को जब गर्म करूंगा, उसके आग लगाऊंगा तो वो B2O3 बना देगा। क्या बना देगा? B2O3 बना देगा, ठीक है। क्या बना देगा? B2O3 बना देगा। डायबोरेन, इसका स्ट्रक्चर इंपॉर्टेंट होता है। क्या बनेगा यहां पे? केला, अकेला अकेले किधर जा रहे हो, ठीक है। तो इसकी बॉन्डिंग काफी इंपॉर्टेंट है, three centre two electron bond होता है, बॉन्डिंग में पढ़ चुके हैं। अमोनिया का रिएक्शन करवाते हो डायबोरेन के साथ तो ये B two H six dot two N H three दे देता है, जिसको हम कुछ इस तरह से करते हैं। और अगर आप इसको कुछ और ज्यादा हीट कर लोगे तो इनऑर्गेनिक बेंजीन बन जाता है। ये हमने वहां पे भी याद कर लिया था। वेरी इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर, ये क्या है? वेरी इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर है।
अब आ जाते हैं हम एल्यूमिनियम के कंपाउंड्स पे। किसके कंपाउंड्स पे आ गए हम? एल्यूमिनियम के कंपाउंड्स पे हम आ गए। AlOH3 से आप हीट कर दोगे Al2O3 बन जाएगा। अच्छा, ये इसकी मेटलर्जी में यूज आता है। जो भी आपका दुनिया में एल्यूमिनियम प्रोड्यूस हो रहा है वो Al2O3 से प्रोड्यूस हो रहा है। जो भी दुनिया में Al2O3 हमारा एल्यूमिनियम प्रोड्यूस हो रहा है वो Al2O3 से प्रोड्यूस हो रहा है, इसलिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट कंपाउंड है। तो आप इसको AlOH होल थ्राइस से बना सकते हो, Al2SO4 whole thrice से बना सकते हो, सबको हीट करके बनेगा, या आप ये एलम से भी बना सकते हो, आप इसको एलम से भी बना सकते हो। हीट करोगे तो क्या बन जाएगा? Al2O3 बन जाएगा। क्या बन जाएगा? Al2O3 बन जाएगा। ठीक है, AlCl3 की प्रिपरेशन हम कैसे करेंगे? Al overheated 6HCl, ये गैस है, this is in gas form, vapours है इसके, ड्राई वेपर्स है, पानी मत लाना वरना पानी और एल्यूमिनियम की अफिनिटी क्या होती है? बहुत ज्यादा, इसलिए कौन सा रिएक्शन करा रहे हैं? ड्राई रिएक्शन। क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि AlCl3 की प्रिपरेशन में ड्राई HCl क्यों यूज होती है? अगर आप HCl को वेपर की जगह, ड्राई की जगह वेट यूज कर लोगे तो AlOH whole thrice की प्रिपरेशन हो जाएगी, जो फाइनली Al2O3 बना देगा। क्या बना देगा? Al2O3 बना देगा। एनहाइड्रस फॉर्म ये भी पूछा जाता है, which of the following compound is deliquescent, तो आंसर आ जाएगा AlCl3। क्वेश्चन क्या पूछा जाता है? Which of the following compound is deliquescent, तो आंसर आ जाएगा AlCl3। ठीक है, सबलाइम हो जाता है, ये अपने लिक्विड फॉर्म में नहीं जाता। आप इसको 180 डिग्री पे हीट करोगे तो डायरेक्टली ये सॉलिड टू गैस बन जाएगा। सब्लिमेशन का मतलब यही होता है। Alums important category of compound, formula क्या होता है? M two S O four dot M dash two S O four whole thrice dot twenty four H two O. कोई सा भी कॉम्बिनेशन बन सकता है। सबसे इंपॉर्टेंट जो एलम होती है वो होती है पोटैश एलम। इसका फॉर्मूला याद कर लेना, कई बार मोल कंसेप्ट के क्वेश्चन में डायरेक्टली पोटैश एलम लिखा जाता है बिना इसका फॉर्मूला दिए, तो आपको याद होना चाहिए K two S O four dot A L two S O four whole thrice dot twenty four H two O. या फिर क्वेश्चन कैसा आता है, number of water of hydration in potash alum, numerical type question आ जाएगा। जिसको याद होगा वो 5 सेकंड में 4 नंबर कमाएगा, जिसको नहीं होगा वो 0 नंबर लेके आएगा। ठीक है, तो ये पोटैश एलम है, ये एक डबल सॉल्ट है क्योंकि इसमें एक सॉल्ट तो ये है, एक सॉल्ट इसमें ये है, तो this is a double salt, potash alum double salt. Answer आ जाएगा 24। ठीक है, चले आगे। ये पोटैश एलम क्यों क्यों काम आती है ये भी आ जाता है। बड़े अजीब से क्वेश्चन पूछने लग गए यार आजकल जेईई मेन वाले और नीट वाले। कोएगुलेंट, अच्छा एक बात बताओ, ये तो बहुत सारे लोगों के साथ हुआ होगा प्योरिफिकेशन ऑफ वाटर वाला। हमारे घर में जब भी गंदा पानी आता है तो एलम को डाल देते हैं पानी में, तो वो जितनी भी गंदगी होती है सबको अट्रैक्ट कर लेती है अपनी तरफ। कौन? एलम। तो पहले के घरों में तो फिटकरी होती ना, फिटकरी हिंदी में बोलते हैं फिटकरी, फिटकरी डाल के रखते थे, ठीक है। Tanning of leather, leather industry में बहुत काम आता है। डाइंग में कई बार आपको चीजें मिलती है जो उभरी हुई होती हैं, उनको चिपकाने के लिए भी ये काम आता है। और एंटीसेप्टिक, इसकी एंटीसेप्टिक प्रॉपर्टीज तो होती है। कार्बन फैमिली, इसकी ट्रिक क्या होती है भाई? Chemistry sir gives सन की प्रॉब्लम्स। कार्बन ग्रुप की ट्रिक क्या होती है? केमिस्ट्री सर गिव्स सन की प्रॉब्लम्स, ठीक है। तो ये इसकी ट्रिक है। जनरल कॉन्फ़िगरेशन क्या है? N S two N P two. इसका डब्बा बनाया अगर तो एक और दो ऐसे इलेक्ट्रॉन इसमें रहता है, तीसरा डब्बा रहता है खाली, ठीक है। इसकी कोवेलेंसी क्या होती है भाई? मैक्सिमम कोवेलेंसी इसकी हो जाती है चार। क्यों? क्योंकि ये जो एस के दो इलेक्ट्रॉन है उसमें से एक इलेक्ट्रॉन को उचका के पी में बुला लेता है बॉन्डिंग करने के लिए, हाइब्रिडाइजेशन करने के लिए। तो कोवेलेंसी कितने की हो जाती है? चार की कोवेलेंसी हो जाती है। Covalent radius, down the group जाऊंगा, एन बढ़ेगा तो साइज भी बढ़ेगा। आयनाइजेशन एंथैल्पी इसकी भी एक्सेप्शनल होती है। नहीं, आयनाइजेशन एंथैल्पी तो सही है, आयनाइजेशन एंथैल्पी तो डाउन द ग्रुप डाउन जाने पर इंक्रीज, डिक्रीज ही करेगी। अभी जब हम वो देखेंगे मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट तो इसका भी एक्सेप्शनल होता है। आयनाइजेशन एंथैल्पी तो नॉर्मल ट्रेंड फॉलो कर रहा है, जैसे जैसे नीचे जाऊंगा इलेक्ट्रॉन की डिस्टेंस बढ़ती जाएगी, किससे? न्यूक्लियस से। तो आयनाइजेशन करना क्या हो जाएगा? इजी। तो डाउन द ग्रुप जाने पर आयनाइजेशन एनर्जी भी नीचे जाती है, ठीक है। मेल्टिंग बॉइलिंग पॉइंट फिर से एक्सेप्शनल, याद करना पड़ेगा। इसमें अभी पैकिंग का लफड़ा है। ये ग्रेफाइट में और डायमंड में इतना तगड़ी तरीके से बॉन्ड होके रहता है कार्बन कि यार नॉर्मल फिर भी मेटल 2000 डिग्री पे मेल्ट हो जाते हैं, पर ये 4000 डिग्री से पहले मानता नहीं है। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, जैसे जैसे नीचे जाऊंगा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी भी कम होगी। ऑक्सीजन के प्रति काफी प्यार करते हैं ये, ये लोग ऑक्सीजन को काफी प्यार करते हैं। जब आप ऑक्सीजन के साथ हीट करोगे तो ऑक्साइड बना लेंगे, या तो एमओ बनाएंगे कार्बन मोनोऑक्साइड के जैसे, या एमओ टू बना लेंगे कार्बन डाइऑक्साइड। तो लिमिटेड मात्रा में ऑक्सीजन दोगे तो मोनोऑक्साइड बनाएंगे, काफी मात्रा में ऑक्सीजन दे दोगे तो डाइऑक्साइड बना लेंगे। एसआईओ हाई टेम्परेचर पे सिर्फ एग्जिस्ट करता है। CO2, SiO2 मतलब रेत, GO2 एसिडिक होती है, SnO2 और PbO2 ये एम्फोटेरिक होती है, मेटेलिक नहीं होती है, एम्फोटेरिक होती है। तो इस ग्रुप की तीन ऑक्साइड्स एसिडिक, बाकी दो नीचे ही नीचे वाली एम्फोटेरिक। हेलोजन के प्रति रिएक्टिविटी, सारे के सारे हेलोजन के साथ कंपाउंड बनाते हैं, ठीक है, जहां पे X, F, C, L, B, R, I है। कार्बन के अलावा बाकी सब डायरेक्टली हेलोजन के साथ रिएक्ट कर लेते हैं, कार्बन नहीं करता, ठीक है। कार्बन को हीट वीट देना पड़ता है तब जाके वो रिएक्ट करता है। अब ये इसका सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है, पूरे चैप्टर का दो इंपॉर्टेंट पार्ट होते हैं, हाइड्रोलिसिस और सिलिकेट्स। वो अपने आपको जानबूझकर बॉन्डिंग में नहीं पढ़ा या, ठीक है, तो SiCl4 पे जब हम एक पानी का मॉलिक्यूल तोड़ेंगे, इसकी ट्रिक क्या है? इस बॉन्ड को तोड़ो, OH जोड़ो, एक एक बॉन्ड तोड़ते जाओ, उसकी जगह OH जोड़ते जाओ, एक एक बॉन्ड तोड़ते जाओ, OH जोड़ते जाओ। तो क्या ट्रिक है? माइनस कर दो Cl को, प्लस कर दो OH को, Cl निकला, OH आ गया, ठीक है, फिर एक Cl निकलेगा, फिर एक OH आ जाएगा, फिर Cl निकलेगा, OH आ जाएगा, फिर Cl निकलेगा, OH आ जाएगा। फाइनली क्या बन जाएगा? ये बन जाएगा H4SiO4, ठीक है, H4SiO4 या फिर SiOH whole four, ये एसिड बन जाएगा। तो आपको करना क्या है? आपको ये करना है कि Cl निकालते जाओ, OH ऐड करते जाओ, Cl निकालते जाओ, OH ऐड करते जाओ। कार्बन के allotropes very important. Graphite thermodynamically ज्यादा स्टेबल होता है, थर्मोडायनेमिकली मोर स्टेबल। आपसे पूछ लिया जाता है कि ग्रेफाइट के मॉलिक्यूल में कितने मेंबर्ड रिंग होती है, तो आंसर आएगा 6 मेंबर्ड रिंग, हेक्सागोनल रिंग होती है। ग्रेफाइट के अंदर कार्बन का हाइब्रिडाइजेशन कितना होता है? sp2 होता है। क्या ये इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करता है? ग्रेफाइट क्या करेगा? इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करेगा। अच्छा, कैसे करता है? देखो यहाँ पे जो हर कार्बन है वो सिर्फ 3 कार्बन से बॉन्ड हुआ हुआ है, ये एक, ये दो और ये तीन, मतलब उसका एक इलेक्ट्रॉन क्या है? फ्री है। तो आप जब भी इलेक्ट्रिक फील्ड में डालोगे तो इलेक्ट्रॉन इधर उधर घूमेगा। ये बहुत स्टेबल स्ट्रक्चर है, तगड़ा स्ट्रक्चर है, नेटवर्क थ्री डी लाइक स्ट्रक्चर है। यहाँ पे सारे क्या होते हैं? टेट्राहेड्रल होते हैं। तो डायमंड के क्वेश्चन से, डायमंड से क्या क्वेश्चन आता है कि यार कार्बन कौन से यूनिट बनाता है डायमंड के स्ट्रक्चर में? तो कार्बन टेट्राहेड्रल यूनिट बनाता है डायमंड के स्ट्रक्चर में। क्लियर? आगे चले। अच्छा, और ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि ग्रेफाइट की दो लेयर्स के बीच में कौन से फोर्सेस होते हैं? तो फोर्सेस होते हैं van der Waals, van der Waals forces. कौन से फोर्सेस होते हैं? वॉन्डरवॉल फोर्सेस होते हैं। अब क्योंकि ये वीक फोर्स है तो ग्रेफाइट एक आगे एक दूसरे के ऊपर ग्रेफाइट की लेयर स्लिप कर सकती है, इसीलिए ग्रेफाइट किसके जैसे यूज होता है? लुब्रिकेंट के जैसे यूज होता है। यार अगर लेयर्स आराम से स्लिप कर सकती है तो मैं दो लोगों के बीच में इसको डाल दूँगा ना, यहाँ पे बहुत रगड़ हो रही है, तो ग्रेफाइट तो सॉफ्ट है, वो लुब्रिकेंट बन सकता है, इसलिए ग्रेफाइट को लुब्रिकेंट की तरह से भी यूज करते हैं। फुलरीन्स, ये बहुत रिसेंटली डेवलप्ड एलोट्रोप मिला है हमको कार्बन का। इसमें सारे कार्बन sp2 हाइब्रिडाइज्ड होते हैं, इनमें 5 एंड 6 मेंबर्ड रिंग्स होती हैं, ठीक है। और जनरली C60 इसका सबसे कॉमन फॉर्म है, जिसको हम बकमिंस्टर फुलरीन बोलते हैं। डोम लाइक स्ट्रक्चर होता है, ठीक है, 5 मेंबर एंड 6 मेंबर रिंग्स होती हैं। C60 को हम क्या बोलते हैं? बकमिंस्टर फुलरीन बोलते हैं। इसमें 60 से 350 के बीच में कार्बन होते हैं रिंग्स के बीच में, और रिंग कैसी होती है? 5 एंड 6 मेंबर रिंग होती है। कार्बाइड, मतलब C to to minus, ये होता है अपना कार्बाइड। कार्बाइड का classification number of carbon atoms होता है जो हाइड्रोकार्बन से जिसको हम मिलाते हैं। तो जैसे C1 यूनिट वाला, तो आप C1 यूनिट मतलब B to C टाइप के कार्बन पे, या फिर C4 माइनस होता है, सॉरी C2 2 माइनस नहीं होता, वहां मैंने गलत लिख दिया था। एक C पे 4 माइनस का चार्ज होता है या C2 2 माइनस होता है, वो डिपेंड करता है यूनिट कौन सी है। तो यहां पे कार्बन के ऊपर 4 माइनस का चार्ज है, क्योंकि यहां पे सिर्फ एक कार्बन है, तो इसको बोलते हैं C1 यूनिट वाला कार्बाइड। इसको क्या बोलते हैं? C1 यूनिट वाला कार्बाइड इसको बोला जाता है, ठीक है। तो आ, जैसे एग्जांपल हो गए बेरिलियम कार्बाइड या एल्यूमिनियम कार्बाइड। तो जब आप इसका हाइड्रोलिसिस करोगे तो आपको मीथेन मिलेगा। तो अगर हाइड्रोलिसिस करने पर एक कार्बन वाला प्रोडक्ट मिल रहा है तो वो कहलाएगा C1 यूनिट कार्बाइड। हाइड्रोलिसिस करने पर दो यूनिट वाला मिल रहा है तो C2, तीन यूनिट वाला मतलब तीन कार्बन वाला अगर हाइड्रोकार्बन मिल रहा है तो कहलाएगा C3 यूनिट, चार वाला मिल रहा है तो कहलाएगा C4 यूनिट। क्लियर है? आगे चलें, कोवेलेंट कार्बाइड भी होते हैं, जैसे CH4, CO2, CS2, इनको हम कोवेलेंट कार्बाइड मान सकते हैं। SiC, B4C, इनको भी हम कोवेलेंट कार्बाइड मान सकते हैं जिसमें कोवेलेंट बॉन्ड्स हैं। इंटरस्टिशियल कार्बाइड्स, कई बार क्या होता है, कुछ कुछ मेटल्स के बीच में, कुछ कुछ मेटल्स के बीच में ये छोटा सा कार्बन जाके घुस जाता है। ये सब मेटल है और ये कौन है? ये कार्बन है। तो कार्बन क्या हुआ, मेटल के बीच में जाके घुस गया, तो इसको क्या बोलेंगे? इंटरस्टिशियल, बीच की जगहों में जाकर बैठ जाना, इंटरस्टिशियल कार्बाइड। कार्बन का इंपॉर्टेंट कंपाउंड कार्बन मोनोक्साइड, ये क्यों फेमस है? क्योंकि ये बहुत पॉइजनस होता है। देखो आपको एक चीज बताऊं, आपने सुना होगा कि यार घर में आग लग गई और खिड़की बंद रहने के कारण लोग मर गए। ऐसा क्यों होता है? देखो खिड़की बंद रह गई, आग तो लगती जा रही है, खिड़की बंद रहने से ऑक्सीजन का सप्लाई क्या हो जाता है? कम हो जाता है। तो लिमिटेड ऑक्सीजन के सप्लाई में कार्बन के साथ ऑक्सीजन का रिएक्शन शुरू हो जाता है, तो CO2 की जगह कौन बन जाता है? CO बन जाता है। किसका फॉर्मेशन हो जाता है? CO। तो जब हम पार्शियल ऑक्सीडेशन कराते हैं कार्बन का तो कार्बन मोनोक्साइड बन जाता है। जब हम पार्शियल ऑक्सीडेशन करवाते हैं किसका? कार्बन का, तो क्या बन जाता है? कार्बन मोनोक्साइड बन जाता है, विच इज पॉइजनस, जो हमारे ब्लड में जाता है, ब्लड के ऑक्सीजन को खा जाता है और हम मर जाते हैं। हाईली पॉइजनस होता है ये, 300 दफा ज्यादा स्टेबल होता है ऑक्सीजन हीमोग्लोबिन के कॉम्प्लेक्स से, तो ये हीमोग्लोबिन की बैंड बजा देता है और बहुत जल्दी मौत हो जाती है। कार्बन डाइऑक्साइड, आप पूरा एक्सेस में ऑक्सीजन देके कंबस्शन करा दो, CO2 बन जाएगा। चाहे मीथेन का कराओ चाहे कोक कोल का कराओ, CO2 बन जाएगा, ठीक है। वाटर के साथ ये H2CO3 बना लेता है, जो बहुत वीक डायबेसिक एसिड होता है और दो स्टेप में डिसोसिएट होता है, बहुत नॉर्मल बात है। मेजर यूज CO2 का, भाई हम बोलते हैं ना यार कि भैया जिंदगी में पेड़ लगाओ, क्यों? क्योंकि पेड़ जो CO2 release हो रही है उसको खा जाते हैं और हमको खाना दे देते हैं। तो पेड़ लगाओ जिंदगी बचाओ, ठीक है, क्या बोल रहा हूं मैं, पेड़ लगाओ जिंदगी बचाओ, पेड़ लगाओ जिंदगी बचाओ। तो जितने पेड़ लगाते जाओगे जिंदगी उतनी ही बचती जाएगी। क्यों? क्योंकि पेड़ क्या कर रहे हैं, पेड़ जो है अपने प्यारे वो CO2 को खा रहे हैं, ठीक है, पेड़ जो है वो CO2 को खा रहे हैं। CO2 क्या करता है, ग्लोबल वार्मिंग, ग्लोबल वार्मिंग से ग्लेशियर पिघलते हैं, नदियों में पानी आना थोड़े टाइम में बंद हो जाएगा, समुद्र के लेवल बढ़ जाएंगे, समुद्री तट वाले लोग मर जाएंगे। सीओ की तरह पॉइजनस नहीं है, पर ग्लोबल वार्मिंग ये कर रहा है, जिससे बहुत सारे कॉन्सिक्वेंसेस हमको मिलने वाले हैं। अब बात आती है सिलिकॉन की, ठीक है, यह अर्थ क्रस्ट में पाया जाने वाला सबसे ज्यादा मात्रा वाला एलिमेंट है, क्योंकि रेत बहुत आयत मात्रा में प्रेजेंट होती है, क्ले बहुत सारी मात्रा में प्रेजेंट होती है, बहुत सारे स्टोन्स उसमें सिलिकॉन प्रेजेंट होता है। ये आपको याद करने हैं, ये तीनों आपको याद करने हैं। फ्लेडस्पार हो गया, केओलिनिट हो गया और एस्बेस्टॉस हो गया, these should be learn, ठीक है। सैंड में मिल जाता है, फ्लिंट में मिल जाता है, क्वार्ट्ज में मिल जाता है, कंबाइंड सिलिकेट्स में मिल जाता है। इसके जैसे सिलिका से आप कैसे सिलिकॉन बना सकते हो, ये रेत है, सिलिका मतलब रेत, तो आप इसको कोक के साथ, किसके साथ, reduction of silica with high purity coke, coke मतलब कोल के जैसा एक होता है, ग्राइंडेड कोल होता है, पिसा हुआ, आप कोक के साथ इसका रिएक्शन करवा लो, आपको क्या मिल जाएगा, सिलिकॉन मिल जाएगा। तो क्वेश्चन कैसा बनता है कि मैं किसके साथ SiO2 का रिडक्शन करवाऊं कि सिलिका मिल जाए, तो आंसर जाएगा कार्बन के साथ रिडक्शन करवाओ। केमिकल प्रॉपर्टीज अनरिएक्टिव होता है, क्यों? क्योंकि आपस में कैटिनेशन प्रॉपर्टी होती है। सिलिकॉन में क्या होती है, कैटिनेशन प्रॉपर्टी, तो ये काफी बॉन्ड्स बना के रखता है सिलिकॉन सिलिकॉन वाले, सिलिकॉन सिलिकॉन वाले बॉन्ड बनाने के कारण ये काफी स्टेबल हो जाता है। तो रूम टेम्परेचर पे इसके साथ कौन रिएक्ट कर पाता है, सिर्फ फ्लोरीन। तो अब क्वेश्चन कैसा बनेगा, which of the following elements can react with silicon at room temperature, answer क्या जाएगा, फ्लोरीन जाएगा, ठीक है। सिलिकॉन के कंपाउंड सिलेन मतलब SiH4 और Si2H6, SiH4 और Si2H6, यही दोनों बनते हैं। सिलिकॉन्स, सिलिकॉन्स में क्या होता है, सिलिकॉन का और ऑक्सीजन का बॉन्ड होता है और साथ में कार्बन भी है, तो कार्बन भी है, सिलिकॉन भी, ऑक्सीजन भी है। तो हम R two S I C L two लेते हैं, पानी के साथ रिएक्शन कराते हैं, Cl हटाओ ऑक्सीजन लगाओ, तो ये क्या हो गया, इसका हाइड्रोलिसिस हो गया। फिर हीट करते हैं तो पानी भाग जाता है, क्या बना लेता है, ये बना लेता है, तो ये लीनियर चेन कंपाउंड बन जाता है। क्या बन जाता है, एक लीनियर चेन कंपाउंड बन जाता है। क्या बन जाता है? एक लीनियर चेन कंपाउंड बन जाता है। साइक्लिक सिलिकॉन्स, साइक्लिक सिलिकॉन्स में साइक्लिक स्ट्रक्चर होता है। भाई पहले लीनियर स्ट्रक्चर था ऐसा, अब ये क्या हो गया है, ये एक साइकिल बन गया है, एक दो तीन चार पांच छह, सिक्स मेंबर्ड रिंग बन गया है, ये एट मेंबर्ड रिंग बन गया है। तो आपसे इसमें ऐसा पूछा जाता है कि यार सिलिकॉन ऑक्सीजन सिलिकॉन लिंकेज कितने हैं, इसमें तीन है, इसमें चार है, ठीक है। तो ये क्या हो गए, ये सारे हो गए सिलिकॉन्स। क्रॉस लिंक सिलिकॉन्स भी होते हैं जो हमने शुरू में देखा था, जिसका थ्री डायमेंशनल नेटवर्क होता है, जो इधर से उधर पूरी दुनिया भर में एक्सटेंड करते हैं, लंबे चौड़े मॉलिक्यूल्स होते हैं और हाईली स्टेबल होते हैं। हाईली स्टेबल, जहां पे भी नेटवर्क लाइक बॉन्डिंग हो जाती है, इतने सारे एटम्स एक दूसरे से जुड़ जाते हैं, तो वो हो जाता है अपना हाईली स्टेबल। सबसे इंपॉर्टेंट अब आ गया है सिलिकेट्स। हम क्या करते हैं, हम H four S I O four लेते हैं और इसमें से एच फोर को हटा देते हैं, तो हमारे पास S I O four four minus बच जाता है। हमने क्या किया, एच फोर को हटा दिया और हमारे पास बच गया S I O four four minus. क्या बच गया हमारे पास, S I O four four minus हमारे पास बच गया, ठीक है। तो ये हमारा एक यूनिट हो जाता है सिलिकेट का। तो आप क्या करते हो, अब एस आई ओ टू का रिएक्शन N A two C O three के साथ करा देते हो तो आपको सिलिकेट्स मिल जाते हैं। तो एक टेट्राहेड्रल यूनिट होता है। कैसा यूनिट है ये, यहां पे ये O माइनस है, इधर O माइनस है, इधर O माइनस है, इधर O माइनस है, ठीक है। तो ये प्लेन प्रोजेक्शन हो गया। इस तरह से हम सिलिकेट आयन को, अगर हमको एक प्लेन में इसको प्रोजेक्ट करना है, प्रोजेक्शन का मतलब क्या होता है यार, मेरे सामने से लाइट आ रही है, पीछे मेरी शैडो पड़ रही है, तो वो मेरा हो गया प्रोजेक्शन। तो ऐसे अगर हम एक सिलिकेट को प्रोजेक्ट करेंगे, जो सबसे छोटा यूनिट होता है सिलिकेट का, उसको अगर हम प्रोजेक्ट करेंगे एक प्लेन पर, तो वो हमको ऐसा दिखेगा, ठीक है। तीन तो ऑक्सीजन, सिलिकॉन के जस्ट पीछे ऑक्सीजन है, तो ये जो डॉट है वो सिलिकॉन है और जो गोला है वो ऑक्सीजन है। तो अब सिलिकेट के बहुत सारे प्रकार होते हैं, जैसे पहला ऑर्थोसिलिकेट, ये आपको नाम याद करने हैं, कैसे पूछा जाता है, zircon is which type of silicate, तो आंसर जाएगा orthosilicate. Willemite is which type of silicate, तो आंसर जाएगा ऑर्थोसिलिकेट। इसका यूनिट क्या होता है, S I O four minus four, तो हाइब्रिडाइजेशन हो गया एस पी थ्री और टेट्राहेड्रल होता है ये शेप में, सिंगल यूनिट का स्ट्रक्चर है। अब मैं क्या करता हूं, नंबर ऑफ यूनिट्स बढ़ा देता हूं। तो मैंने क्या किया, देखो अब ध्यान से सुनना, यहां पे एक माइनस चार्ज था, ठीक है, एक दूसरा यूनिट था, उसमें भी यहां पे O पे माइनस चार्ज होगा, तो मैंने O टू माइनस को बाहर भगा दिया। किसको बाहर भगा दिया, O टू माइनस को बाहर भगा दिया, दो ऑर्थोसिलिकेट को जोड़ के एक सिंगल यूनिट बना दिया। क्या बना, ये बना।
क्या बना? ये बना, ठीक है। इसको बोलते हैं पायरोसिलिकेट। पायरोसिलिकेट में क्या होता है? दो यूनिट ऑफ सिलिकेट होते हैं। पायरोसिलिकेट में क्या होता है? दो यूनिट ऑफ सिलिकेट होते हैं और ये इस तरह से रिप्रेजेंट होता है। तो यार इसका फॉर्मूला क्या आ जाएगा? अब ध्यान से सुनना, इसका फॉर्मूला हो जाएगा S I two O seven और इस पे चार्ज कितने का है? एक दो तीन चार पांच छह, सिक्स माइनस। तो S I two O seven six minus, ये क्या हो गया? पायरोसिलिकेट हो गया। S I two O seven six minus क्या हो गया? पायरोसिलिकेट हो गया। साइक्लिक सिलिकेट, अब अपन क्या कर रहे हैं? यूनिट्स को रिपीट करते जा रहे हैं। तो थ्री मेंबर, जब भी साइक्लिक सिलिकेट बनेगा तो दो ऑक्सीजन शेयर होंगे। क्या बोल रहा हूं मैं? जब भी साइक्लिक सिलिकेट बनेगा तो दो ऑक्सीजन शेयर होंगे दूसरे यूनिट के साथ। तो ये एक इसका एक ऑक्सीजन शेयर हो गया, इसका दूसरा ऑक्सीजन शेयर हो गया, इसका ये ऑक्सीजन शेयर हो गया, ये वाला ऑक्सीजन शेयर हो गया, इसमें ये कॉमन हो गया। तो देखो एक दो तीन, ये ऑक्सीजन तो शेयर्ड है, इसके अलावा जो ऑक्सीजन बचे एक, अ, दो तीन चार पांच और छह, उनपे माइनस वन का चार्ज है। तो जो ऑक्सीजन, जो शेयर्ड ऑक्सीजन है, शेयर्ड ऑक्सीजन जो है उनपे तो जीरो का चार्ज होता है क्योंकि उनकी वैलेंसी सेटिस्फाई होगी। और जो नॉन शेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, जो नॉन शेयर्ड इलेक्ट्रॉन है उनपे माइनस वन का चार्ज होता है। तो इसका फॉर्मूला क्या हो जाएगा? इसका फॉर्मूला हो जाएगा S I, general formula S I N, general formula अगर इसका हम लिखें, आगे जाते हैं, अगर हम इसका जनरल फॉर्मूला लिखें, अगर हम इसका जनरल फॉर्मूला इसका अगर हम लिखते हैं तो इसका जनरल फॉर्मूला हो जाएगा S I N O three N, और चार्ज कितना हो जाएगा? देखो चार्ज कितना हो जाएगा जरा मेरे को बताओ। नो ऑक्सीजन है तो माइनस एन का चार्ज है, मतलब अगर एन की वैल्यू यहां पे थ्री है, एस आई एन, एन की वैल्यू थ्री है तो चार्ज माइनस सिक्स का है, एन की वैल्यू सिक्स है तो चार्ज माइनस ट्वेल्व का है। तो क्या हम यहां पे ये लिख सकते हैं टू एन माइनस, तो चार्ज कितने का हो जाएगा? टू एन माइनस का चार्ज हो जाएगा। तो S I N O three N two N minus, ये किसका फॉर्मूला हो गया? साइक्लिक सिलिकेट का फॉर्मूला हो गया। इसके एग्जांपल जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है वो है बेराइल और एमरल्ड। बेराइल और एमरल्ड से बहुत ज्यादा क्वेश्चन आते हैं क्योंकि ये हमको डेली लाइफ में देखने को मिलते हैं, ठीक है। इसके अलावा सिंगल चेन सिलिकेट होता है, एकदम स्ट्रेट लाइन में चेन चलती रहती है। तो कितने ऑक्सीजन शेयर हुए पर यूनिट? सिर्फ एक ऑक्सीजन शेयर हो रहा है पर यूनिट। कितने ऑक्सीजन शेयर हो रहे हैं पर यूनिट? सिर्फ एक ऑक्सीजन शेयर हो रहा है पर यूनिट। तो एक यूनिट पे कितने का चार्ज आ जाएगा? माइनस टू, ठीक है। पर जो सबसे एंड वाले होंगे, मतलब यहां पे जो सबसे एंड वाला यूनिट है, जो चेन टर्मिनेटिंग यूनिट है, उसका सिर्फ एक ऑक्सीजन शेयर हो रहा है। पर ये जो बीच के यूनिट है ना, जैसे ये वाले यूनिट हो गए अपने, ये वाले बीच के यूनिट जो है, इनका क्या शेयर हो रहा है? इनके दो दो ऑक्सीजन शेयर हो रहे हैं, ये वाला ऑक्सीजन और ये वाला ऑक्सीजन। तो इसका जनरल फॉर्मूला जो आ जाता है वो आ जाता है S I O three whole N minus two N. तो ये आपने को याद करना है। तो जो डायोप्साइड होता है वो कैसा सिलिकेट होता है? वो सिंगल चेन सिलिकेट होता है। सवाल कैसा बनेगा कि diopside is which type of silicate? Answer आ जाएगा single chain silicate. Double chain silicate asbestos. अब ये वेरी इंपॉर्टेंट है, बहुत बार इससे क्वेश्चन आया हुआ है। यहां पे भी आप देखोगे तो कितने ऑक्सीजन शेयर हो रहे हैं जरा बताना। ये ऑक्सीजन शेयर हो गया, ये ऑक्सीजन शेयर हो गया और ये ऑक्सीजन शेयर हो गया, तो तीन ऑक्सीजन शेयर हो रहे हैं। तो इसका जनरल फॉर्मूला क्या हो जाएगा? S I four O eleven N minus six N का चार्ज, ठीक है। S I four O eleven N minus six N का चार्ज, इनका जनरल फॉर्मूला भी पता होना चाहिए है। तो ये डबल चेन सिलिकेट हो गया, एस्बेस्टोस इसका एग्जांपल है। लास्ट टाइप ऑफ सिलिकेट जो होता है वो अपना होता है शीट सिलिकेट, तो क्ले टॉक या माइका इसका एग्जाम्पल है। तो अगर हम इस रिंग को देखेंगे तो देखो यहां पे भी तीन इलेक्ट्रॉन शेयर, तीन ऑक्सीजन शेयर हो रहे हैं, पर एक ऑक्सीजन आधा ही शेयर हो रहा है। तो इसका एग्जाम्पल क्या आ जाएगा? एस आई ओ फाइव, मतलब इसका जनरल फॉर्मूला, अगर हम इसके जनरल फॉर्मूला की बात करें तो हो जाएगा S I O two point five N minus N, ठीक है। तो यार बेसिकली कुछ नहीं करना, सारे जनरल फॉर्मूला देख लेना, जनरल फॉर्मूले को याद करके चले जाना, वहां पे आप ये स्ट्रक्चर ड्रॉ कर करके नहीं देख पाओगे, और जनरल फॉर्मूले को याद करने के बाद आपके आंसर आ जाएंगे। तो दो चीजें जो इसमें याद करनी है वो जनरल फॉर्मूला, जनरल फॉर्मूला और एग्जाम्पल्स, ठीक है। एक और टाइप के सिलिकेट बचे जिसको हम थ्री डी सिलिकेट बोलते हैं, जिसका एग्जाम्पल होता है जियोलाइट, ठीक है। इसमें सारे ऑक्सीजन ही शेयर्ड हो रहे हैं, तो this is non ionic. Question कैसा बनता है? Which out of the following, which of the following silicate is non ionic, ठीक है। Which of the following silicate is non ionic, answer होता है थ्री डी सिलिकेट, जैसे फ्लेटस्पार हो गया या जियोलाइट हो गया या अल्ट्रामरीन हो गया या क्वार्ट्ज हो गया। क्वार्ट्ज मतलब जो हमको रेत मिलती है वो क्वार्ट्ज होती है। तो S I O two whole N इसका क्या है? इसका जनरल फॉर्मूला है।